Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स। मैं हूं सौरभ और आज हम डिस्कस करने वाले हैं algebra और ये इसका Part 4 और अंतिम वीडियो रहेगा, ठीक है। इसमें हम मिसलेनियस क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके इधर उधर अलग-अलग पैटर्न के क्वेश्चंस पूछते हैं algebra में, सारे मैं यहाँ पर कवर कराऊंगा, ठीक है। इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूं। आप लोग जानते हैं कि आपका SSC CGL का जो एग्जाम है, नोटिफिकेशन के हिसाब से हम डिस्कस करें तो इसका एग्जाम कब होना है? अप्रैल में होना है, करेक्ट। और CHSL की यदि मैं बात करूं तो CHSL का एग्जाम कब होना है? तो CHSL का एग्जाम मई में होना है, ठीक। तो बैक टू बैक दो महीने में, पहले महीने यानी कि अप्रैल में आपका ये एग्जाम होगा और मई में आपका ये एग्जाम होगा। तो अभी तक हमारे जो लेक्चर्स चल रहे थे वो चल रहे थे दो शिफ्ट में, 12 बजे से दोपहर के 12 बजे से 2 बजे वाला शिफ्ट एक है, ठीक। और इवनिंग में भी एक लेक्चर आपको प्रोवाइड हो रहा है जो कि आपके 5 बजे से शाम को 5 बजे से 5 पीएम टू 7 पीएम का था, ठीक। ये आपके 1 मार्च के पहले तक का शेड्यूल है, लेकिन 1 मार्च से आपके शेड्यूल में थोड़ा सा चेंज किया गया। यहां पर अब 2 शिफ्ट के बजाय 3 शिफ्ट में लेक्चर होगा। एक शिफ्ट एक्स्ट्रा जो यहां पर ऐड किया गया है वो है 2:30 पीएम टू, यानी दोपहर के 2:30 बजे से 4:30 बजे के बीच में, ठीक। तो यहां पर अब जो पहले 2 शिफ्ट में क्लास हो रही थी अब 3 शिफ्ट में क्लास होगी, बीच में ये ऐड हो गया। साइंस जो है आपका इसी शिफ्ट में कवर हो गया। जीएस के भी कुछ लेक्चर्स, इकोनॉमिक्स वगैरह बचे हुए हैं, वो भी इसी शिफ्ट में कवर होंगे, ठीक है। तो ऑल्टरनेट डेज पे चलेगा शेड्यूल, आप लोग देख लेना। अगेन Competition Community की वेबसाइट और ऐप में, ऐप में दोनों में आपको मिल जाएगा। यहां पर जो शेड्यूल आपको प्रोवाइड होता है वीकली बेसिस पे, ठीक है। तो कब कौन सा लेक्चर होना है वो हर संडे आपको प्रोवाइड हो जाता है कि आने वाले वीक में क्या लेक्चर्स होंगे। टारगेट यही है कि आपके मार्च में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। इसके बाद जब हम अप्रैल में जाएं तो अप्रैल में केवल हम क्या करेंगे तो प्रैक्टिस सेट लेंगे, यहाँ पर प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे, ठीक। तो जितना भी सिलेबस आपका कवर हो चुका है उसका हम पूरा का पूरा प्रैक्टिस अच्छा खासा हम यहाँ पर अप्रैल में करेंगे। तो मार्च एंड तक पूरा सिलेबस कंप्लीट करने का टारगेट, अप्रैल में जब हम जाएंगे तो वहां पे हम प्रैक्टिस करेंगे, ठीक। तो सारा सिलेबस आपका मार्च एंड तक कंप्लीट करने का हमारा टारगेट है, ठीक है। चलिए अब अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी वीडियोस जो है जो फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है उसका नोटिफिकेशन आप मिस ना करें, सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। और अगर नोटिफिकेशन टाइमली नहीं भी मिल रहा है तो आप ध्यान रखिए 12 बजे, 2:30 बजे, 5 बजे, इन 3 शिफ्ट में आपके 3 लेक्चर्स प्रोवाइड होंगे। maths रीजनिंग वाला जो शिफ्ट है वो सुबह वाला है, जीएस इंग्लिश वाला जो है वो आपका शाम वाला है। यहां पर अब साइंस भी आ चुका है तो साइंस यहां पर 2:30 बजे से 4:30 बजे के बीच में आएगा, ठीक है। तो 1 मार्च से चेंज हो चुका है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं इस Part 4 वीडियो का, जिसमें कि हम algebra डिस्कशन कर रहे थे। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहां हम मिसलेनियस क्वेश्चंस देखेंगे। तो जो क्वेश्चंस मैंने पिछले 3 वीडियो में कवर किया है वैसे उस पैटर्न के भी होंगे, कुछ नए पैटर्न के भी होंगे, सारे पैटर्न के क्वेश्चंस अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो मेरे बनाने के पहले आप इसको एक बार खुद से भी बनाने की कोशिश करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, तो बताइए भाई इसको कैसे सॉल्व करें। One by A plus B into B plus C, one by B plus C into C plus A, one by C plus A into A plus B, इसका मान आपको निकालना है। तो देखिए भाई इसको सॉल्व करें तो कैसे करें। A plus B plus C का मान आपको जीरो दिया है, ठीक। बिना पेन चलाए भी आप इसका आंसर जीरो कर सकते हैं अगर आप माइंड में इस चीज को कैलकुलेशन कर सके तो। जो मैं यहां पर बता रहा हूं इस बात को समझा जाए। ए प्लस बी का मान क्या है भाई, ए प्लस बी का मान क्या है, ए प्लस बी का मान है माइनस का सी, करेक्ट। और यहां से बी प्लस सी का मान क्या है, बी प्लस सी का मान है माइनस का ए। तो माइंड में आप इस चीज को देखिए कि ये कुछ और नहीं है, ये ए सी है, वन बाय ए सी है, ठीक। प्लस अगर इसकी मैं बात करूं तो वन बाय ए बी है ये, और तीसरे वाले की बात करूं तो वन बाय बी सी है ये। मतलब अगर मैं एलसीएम ए बी सी ले लूं तो ऊपर यहां पर A plus B plus C आएगा, और A plus B plus C बराबर कितना दिया हुआ है आपको, A plus B plus C बराबर जीरो दिया हुआ है। तो ओवरऑल जो चीज है ये पूरा का पूरा जीरो बन जाएगा। तो आंसर इसका ए है, ठीक। तो ये तो हो गया बेसिक अप्रोच। वैल्यू पुटिंग हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था, तो ये वाला सवाल जो है आप वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको दिया है एक इक्वेशन और वेरिएबल तीन है। जब एक इक्वेशन तीन वेरिएबल दिया है तो सॉल्वेबल नहीं होता, लेकिन अगर एग्जामिनर इसके बावजूद आपसे सवाल पूछ रहा है, मतलब यहां पर जितने इक्वेशन है जितने वेरिएबल है, इसका डिफरेंस कितना हुआ दो का, तो आप दो वेरिएबल को यहां पर कुछ भी मान सकते हैं। चलिए समझते हैं इसको। जैसे कि मैं यहां पर कुछ ऐसा वैल्यू लूंगा जो इसको जीरो ना बनाए, तो मैं यहां पे ले लेता हूं टू माइनस वन, दो वैल्यू ले लिया मैंने। ए को मैंने ले लिया टू, बी को मैंने ले लिया माइनस वन। तो जाहिर सी बात है सी का वैल्यू कुछ और नहीं हो सकता, माइनस वन ही होगा, तभी यहां पर जीरो बनेगा। तो देखिए ए प्लस बी मतलब वन हो गया, बी प्लस सी मतलब माइनस का टू हो गया, ठीक, प्लस बी प्लस सी यानी माइनस का two, C plus A, C plus A करोगे तो यहां मल्टीप्लाइड बाय प्लस वन आ जाएगा, plus one by C plus A, C plus A को करोगे तो यहां पर फिर से वन आएगा, ए प्लस बी करोगे तो फिर से वन आएगा। मतलब ये क्या है भाई, माइनस का आधा, माइनस का आधा, माइनस का आधा, और ये प्लस का एक, तो माइनस आधा माइनस आधा मिलेगा तो माइनस एक बनाएगा, प्लस का एक है तो माइनस एक प्लस एक कितना हो गया, जीरो हो गया। तो ऐसे भी आप वैल्यू पुटिंग से इसका वैल्यू निकाल सकते हैं, ए इस सवाल का सही उत्तर होगा, ठीक है। तो वैल्यू पुटिंग जहां पे मैंने छोड़ा था लास्ट क्लास को, वहीं से मैंने शुरुआत किया है। वैल्यू पुटिंग के कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पर देख रहे हैं। चलिए अगला सवाल देखेंगे यहाँ से, A plus B plus C plus D बराबर है चार, तो आपको बताना है इस पूरे एक्सप्रेशन का मान क्या है। तो आप देखिए यहाँ पूरे एक्सप्रेशन में चल क्या रहा है, यहाँ क्या है one minus A, one minus B, one minus C, लेकिन वन माइनस डी नहीं है। यहाँ क्या one minus B, one minus C, one minus D, लेकिन वन माइनस ए नहीं है। तीसरे वाले में देखोगे one minus C, one minus D, one minus A है, लेकिन वन माइनस बी नहीं है। और लास्ट वाले में आप देखेंगे वन माइनस सी के अलावा बाकी सारी चीजें, मतलब चार चीजें हैं, वन माइनस ए, दूसरा वन माइनस बी, तीसरा वन माइनस सी, चौथा वन माइनस डी। इसका मतलब इन चारों में से एक एक को छोड़कर यहां पर मल्टीप्लाई कर दिया डिनोमिनेटर में, तो डिनोमिनेटर को मैं इस तरीके से लिख सकता हूं वन माइनस ए One minus B, one minus C और वन माइनस डी, करेक्ट? इस तरीके से लिख सकते हैं। मतलब अगर हम देखें न्यूमरेटर में क्या क्या वैल्यू आएगा, एक बार आएगा वन माइनस डी प्लस एक बार आएगा वन माइनस यहाँ से ए आएगा, क्योंकि यहाँ पर डिनोमिनेटर में वैल्यू नहीं था, यहाँ से क्या आएगा वन माइनस बी आएगा, और लास्ट वाले में से क्या आएगा वन माइनस सी आ जाएगा, ठीक, वन माइनस सी। अब देखिए बना तो क्या बना, एक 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 चार बार जुड़ गए तो प्लस का फोर हो गया, one plus one plus one plus one को मैं क्या लिख सकता हूं, प्लस का फोर लिख सकता हूं, फोर, ठीक। और A plus B plus C plus D क्या था, A plus B plus C plus D ही तो आपका चार था। मतलब अगर मैं माइनस को कॉमन निकालूं तो इस ब्रैकेट में A plus B plus C plus D बचा हुआ है, जिसका मान क्या है, तो इसका पूरे का मान है चार, तो चार माइनस चार हो गया, तो उत्तर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक। उत्तर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर। चलिए अब यहां पर अगर आप इसको वैल्यू पुटिंग से सॉल्व करना चाहते हैं तो वो भी आप आराम से कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास इक्वेशन एक दिया है, वेरिएबल चार चार दिए हैं, तो आप यहां पर चार माइनस एक यानी तीन वेरिएबल को कुछ भी मान सकते हैं। मानते वक्त ऐसा कुछ वैल्यू लीजिए कि यहां पर वैल्यूज अलग अलग आए, ठीक। तो हमें इस तरीके से चौकन्ना रहना है कि वैल्यूज अलग अलग आने चाहिए। तो अब मैं यहां पर ऐसा भी नहीं ले सकता कि वन वन ले लूं, वन वन लूंगा तो इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। तो आप चाहें तो यहां पर कुछ ऐसे वैल्यूज ले सकते हैं ए बी सी डी की जगह जो यहां पर जीरो ना दे वैल्यूज। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पर ले लेता हूं टू, इसको भी ले लेते हैं टू, ठीक, इसको भी ले लेते हैं टू, इसको ले लेते हैं माइनस का टू, ठीक, ऐसा कर सकते हैं, टू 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 और माइनस का टू, तो यहां पर सारे वैल्यूज अलग अलग आएंगे। तो यहां से देखिए वन बाय ये क्या है, तो minus two, minus one into minus one हो गया यानी प्लस वन हो गया, और ये माइनस वन फिर से हो गया यानी माइनस वन इसका वैल्यू आएगा ओवरऑल पहले वाले का, ठीक, क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर में वैल्यू जो है वो माइनस वन आ रहा है, तो माइनस वन हो गया पहला वाला, प्लस दूसरे वाले की बात करें तो डी है, जहां डी आ गया तो ये वन बाय थ्री हो जाएगा, वन बाय थ्री हो जाएगा क्योंकि माइनस टू है, और बाकी दोनों value minus one into minus one रहेगा, प्लस अगला वैल्यू को यदि देखें तो डी यहां पर भी है, बाकी दोनों minus one into minus one जो कि प्लस वन आएगा तो वन बाय थ्री आएगा फिर से। लास्ट वाले को देखें तो वन माइनस डी है तो ये तो थ्री बनेगा, बाकी ये minus one into minus one plus one बना देगा तो वन बाय थ्री हो जाएगा। One by three plus one by three plus one by three तीन बार जुड़ गया तो ये बन जाएगा प्लस वन और ओवरऑल आंसर आ जाएगा जीरो, ठीक। तो बताइए कितना समय लगेगा। और साथ में अगर आप इस लास्ट वाले को भी देखें तो यहां पर कुछ और ही उत्तर आ रहा है, जीरो नहीं है, ठीक। यहां पर आप जीरो भी ले सकते थे, ए बी सी डी को जीरो ले लें, मतलब बी सी डी को जीरो ले लें तो ये चार हो जाएगा। लेकिन इसमें दिक्कत क्या हो जाती है कि ये भी वन हो गया, ये भी वन हो गया, तो ऐसे चांस में रिस्क होता है कि अगर आंसर वन हुआ, अगर आंसर वन हुआ तो आप फंस जाएंगे बी वाला मार्क करें कि डी वाला मार्क करें। तो हमेशा आप कोशिश ऐसा करिए कि आपके वैल्यूज से ऑप्शंस अलग अलग बने, ठीक। तो मैंने इस तरीके के वैल्यूज लिए टू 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 और माइनस टू, जिससे ऑप्शंस अलग अलग आ रहे हैं। यहाँ पे two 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 minus two डालोगे तो कुछ और वैल्यू आएगा, माइनस का पंद्रह आएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दिया हुआ है x plus y plus z बराबर जीरो। वैल्यू किसका निकालना है? वैल्यू निकालना है थ्री वाई स्क्वायर का, ठीक, प्लस का एक्स स्क्वायर प्लस का z square divided by two y square, ठीक, माइनस ऑफ एक्स जेड, ये आपको निकालना है। आपको दिया हुआ है x plus y plus z जो है ये आपका जीरो है, x plus y plus z कितना है, जीरो है। तो देखिए यहां से आपको दो वैल्यूज कुछ भी आप ले सकते हैं, और आप देखें तो ऑप्शन में तो पहले से ही वैल्यूज है, तो कुछ इस तरीके के वैल्यूज लीजिए कि यहां पर ये जो डिनोमिनेटर है ये आपका वन बाय जीरो ना हो जाए। तो अगर मैं यहां पर x और z को या y को मैं जीरो ले लेता हूं, क्या करेंगे हम, y को जीरो ले लेते हैं, y को हम ले लेते हैं जीरो, तो x बराबर माइनस जेड हो जाएगा, या x को मैं वन ले लूं, दो मैंने वेरिएबल ले लिए, y को जीरो x को वन, तो z का वैल्यू क्या होगा, माइनस वन होगा। दो वैल्यूबल, दो वैल्यूज आप मान सकते हैं क्योंकि इक्वेशन एक है, वेरिएबल तीन है, तो तीन का माइनस एक किए तो दो बचा, दो वेरिएबल मैंने मान लिया, एक है जीरो, दूसरा है माइनस, अ, वन, तो तीसरा, तीसरा वैल्यू यहां अब जो इक्वेशन का है वो लेना है, तो एक जीरो एक दूसरा वन है, तीसरा माइनस वन है, तो जीरो वाला टर्म कट गया, जीरो वाला टर्म कट गया, ठीक। अब ये वन है क्योंकि माइनस वन के स्क्वायर और वन का स्क्वायर दोनों को लेंगे तो वन प्लस वन ही आएगा, यानी टू आएगा ऊपर न्यूमरेटर में। नीचे अगर देखोगे तो एक प्लस वन है, दूसरा वन है, माइनस वन है, यानी माइनस वन आ रहा है, और पहले से यहाँ माइनस वन का साइन था, तो minus one into minus one plus one हो जाएगा, तो टू इस सवाल का उत्तर हो जाएगा। A is the correct answer. यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां दिया हुआ है x बराबर a by b plus b by a, y बराबर b by c plus c by a b, z बराबर है c by a plus a by c. आपको निकालना है x y z minus x square minus y square minus z square. देखिए अलग अलग सवाल है, यहां पर देखिए ए बी सी क्या है तो वेरिएबल है, और आप यहां पर देखेंगे ऑप्शंस जो है ये आपके इस पर डिपेंड नहीं करते कि ए का वैल्यू क्या है, बी का वैल्यू क्या है, सी का वैल्यू क्या है। तो आप स्मार्टली कुछ ऐसी चीजें चूज करिए जिससे आंसर बहुत आसानी से आ जाए, क्योंकि यहां पर आपका जो आंसर है वो ए बी सी पर डिपेंड करता ही नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, यहां पर a equal to b is equal to c डाल देते हैं, a is equal to b is equal to c डाल देते हैं। जैसे ही आप डालोगे तो ए बाय बी भी वन हो गया, बी बाय ए भी वन हो गया, मतलब एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है तो टू आ रहा है, ठीक है। वाई का वैल्यू क्या है, b by c, c by b, तो वाई का वैल्यू क्या हो गया तो फिर से टू हो गया। यहाँ सी बाय ए और ए बाय सी आ रहा है तो जेड का वैल्यू कितना आ गया, टू आ गया। तो यहाँ पर आप इसको हम कहते हैं सिमेट्रिसिटी, यानी कि हमने क्या किया, a is equal to b is equal to c डाल दिया, क्योंकि वैल्यूज जो है, जो ओवरऑल वैल्यू आ रही है, एक्चुअली थ्योरम्स होते हैं ये, ठीक। इसमें ए बी सी के वैल्यू के ऊपर डिपेंड नहीं करता कि आंसर क्या आएगा। तो मैंने क्या किया, मैंने आसानी से a is equal to b is equal to c डाल दिया, एक वैल्यू ऐसा भी हो सकता है। तो ऐसे केस में एक्स वाई जेड तीनों का वैल्यू टू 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 है, तो ये बन जाएगा आठ, माइनस ये है वाई का, एक्स का वैल्यू भी टू है, वाई का वैल्यू भी टू है, जेड का वैल्यू भी, तो ये भी माइनस का चार, ये भी माइनस का चार, ये भी माइनस का चार, तो माइनस का बारह हो जाएगा। तो आठ माइनस बारह करोगे तो माइनस चार आंसर आ रहा है, मतलब ए जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्या आप मेरी बातों से सहमत है? तो देखिए वैल्यू पुटिंग में भी बहुत सारे अलग-अलग पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं।
इससे आपको समझ में आया होगा कि वैल्यू पुटिंग इस तरीके से भी कर सकते हैं, A is equal to B is equal to C डाल के, और आपका आंसर निकल जाता है ऐसे केस में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ दिया हुआ है A square plus one into B square plus one plus twenty five is equal to ten into A plus B, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप वैल्यू पुटिंग लगाने की कोशिश करिए, यहाँ पर जब आप वैल्यू पुटिंग लगाएँगे तो आंसर नहीं निकलेगा। तो देखिए आइए समझते हैं। तो यहाँ पर आप हर बार वैल्यू पुटिंग के ऊपर भी नहीं रह सकते, इसलिए मैंने इस तरह का क्वेश्चन बाउंसर जो है आपको यहाँ पर मैंने डाला है। इस तरीके के सवाल से आप चौकन्ना रहिए, क्योंकि देखिए हमने अभी तक क्या सीखा, एक इक्वेशन, एक इक्वेशन है और एक से ज्यादा वेरिएबल है, तो आप जितने ज्यादा वेरिएबल है एक से ज्यादा उसको आप मान सकते हैं। तो यहाँ हमने पिछले वाले में भी देखा था, यहाँ पर भी देखा था, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सारे जो है ये सारे लीनियर इक्वेशंस है विथ मल्टीपल वेरिएबल, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पर एक पावर एक है, यहाँ पावर एक है, यहाँ पावर एक है। लेकिन आप इस वाले सवाल में देखेंगे, इस वाले सवाल में देखेंगे तो यहाँ पर पावर दो चल रहा है। ऐसे केस में कभी-कभी जो है वैल्यूज एक पॉइंट का इक्वेशन देता है, यानी कि एक सर्कल जिसका रेडियस जीरो है। तो ऐसे वाले केसेस में आपका जो है वैल्यू अलग-अलग वैल्यू नहीं होता, ये इसमें केवल एक ही वैल्यू सेटिस्फाई करता है। जैसे सपोज करिए मैं यहाँ बी को जीरो मान लेता हूँ, बी को क्या करते हैं, बी को हमने मान लिया जीरो, बी को हमने मान लिया जीरो, बी को जीरो मानोगे तो ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक, ये भी जीरो हो जाएगा। मतलब ओवरऑल क्या मिल रहा है कि ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फाइव बराबर टेन ए है। मतलब टेन ए को दूसरी तरफ से जाओगे तो A square minus ten A plus का पच्चीस बराबर जीरो हो रहा है, मतलब ए माइनस पांच का होल स्क्वायर बराबर जीरो हो रहा है, मतलब ए का वैल्यू कितना आ गया, तो ए का वैल्यू पांच आ गया। अब अगर आप पांच डालोगे तो आंसर नहीं निकल रहा है, पांच के पार चार करोगे तो छह सौ पच्चीस आता है, लेकिन आंसर तो आ ही नहीं रहा है बी जीरो डालने पर, ठीक। तो ऐसे वाले क्वेश्चंस में आपको चौकन्ना रहना है, वैल्यू पुटिंग यहाँ नहीं चलेगा क्योंकि ये एक पॉइंट का इक्वेशन है, यहाँ पर दो अलग-अलग इक्वेशन को कंबाइन किया गया है, ठीक। तो आप कोशिश करिए हमारे उस फॉर्मेट को यूज करने की जहां पर हमने सीखा था A square plus B square plus C square जब इक्वल टू जीरो होता है, ऐसे केस में ए भी जीरो होता है, बी भी जीरो होता है, सी भी जीरो होता है। तो उस फॉर्मेट में इसको लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो समझते हैं, देखिए ये सारी चीजें आपको प्रैक्टिस से समझ में आएगा कि कब हमें क्या यूज करना है। तो A square plus B square plus C square is equal to zero, ये वाला टर्म मैंने सेकंड वीडियो में आपको समझाया था, ठीक है। तो उसी चीज को यहां पर यूज करने की कोशिश करिए। देखिए अगर मैं इस चीज को देखूं तो टेन ए और टेन बी है, इस चीज को अगर पूरा मल्टीप्लाई करेंगे तो एक तो वैल्यू आएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर का, करेक्ट, एक वैल्यू आएगा ए स्क्वायर का, एक वैल्यू आएगा बी स्क्वायर का, ठीक, और एक वैल्यू आएगा वन का, प्लस एक आएगा पच्चीस यहां पर जो अलग से दिया हुआ है, माइनस का टेन ए माइनस का टेन बी, ठीक, इक्वल टू जीरो। अब देखिए आप समझिए यहां पर कि ये तो परफेक्ट स्क्वायर समझ में आता है, ये परफेक्ट स्क्वायर समझ में आता है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर समझ में आता है। अब आप समझिए कि इस परफेक्ट स्क्वायर को एक बार यहां पे भी मल्टीप्लाई किया, क्योंकि आप देखिए यहां माइनस टू ए बी वाले फॉर्मेट में minus two into five into A है, minus two into five into B है, इस तरीके से। मतलब अगर यहां पर, यहां पर कुछ तीन वैल्यूज परफेक्ट स्क्वायर में है और यहां माइनस टू ए बी बनाना है और यहाँ पर माइनस टू बी सी भी बनाना है, तो ये तभी संभव हो सकता है जब यहाँ पर a plus B plus C वाले का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यूज किया जाए, क्योंकि इसी के फॉर्मूले में आगे a square plus B square plus C square, ठीक है, plus two into A B plus B C plus C A होता है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, इस A B plus B C plus C A वाले फॉर्मेट में इसको लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आइए समझते हैं कैसे इसको हम करें। अब देखिए मैं यहां पर देख पा रहा हूं ए स्क्वायर तो ठीक है, प्लस बी स्क्वायर भी ठीक है, प्लस ये हो गया पांच का स्क्वायर, ये भी ठीक है। तो देखिए मैंने यहां पर देखा कि minus two into five into A तो ठीक है, minus two into five into B ये भी ठीक है, लेकिन एक बार ऐसा भी तो टर्म होगा ना कि ए बी यहां मल्टीप्लाई होगा, तो मैं अपने मर्जी से क्या करूंगा, प्लस का टू ए बी यहां पर लिख दूंगा ए, एक बार एक्स्ट्रा, और क्योंकि मैंने प्लस का टू ए बी लिखा तो एक बार मुझे माइनस का टू ए बी भी यूज करना होगा। अब ये माइनस का टू ए बी कहां हम लोग यूज करें? अब देखिए यहां पर जो वैल्यूज बचे हैं वो बचा है एक ए स्क्वायर बी स्क्वायर, एक बचा है वन, इसके साथ मैं भेज देता हूं A square B square plus one, इसके साथ मैं, मैं एक माइनस टू ए बी को कंबाइन कर लेता हूं। क्यों? क्योंकि आप देखिए मैंने यहाँ टू ए बी एक्स्ट्रा अपने मर्जी से जोड़ा है, तो इस माइनस टू ए बी को एक्स्ट्रा माइनस भी करना पड़ेगा। ये पूरा क्या हुआ, ये पूरा हो गया ए बी माइनस वन का होल स्क्वायर, करेक्ट, क्योंकि ये वन का स्क्वायर है और ये टू ए बी है जिसका, जिसमें टू इंटू इतना इंटू इतना हो रहा है, प्लस ये जो वैल्यू चल रहा है ये क्या है समझिए, ये है A plus B minus five का whole square, clear, is equal to zero. अब देखिए आ गया ये हमारे फॉर्मेट में, एक बार ये भी जीरो हो गया, एक बार ये भी जीरो हो गया। तो देखिए आपको देखना आना चाहिए कि यहां पर जो है आपका A square plus B square plus C square is equal to zero वाला फॉर्मेट चल रहा है, ठीक। तो अब देखिए यहां से दोनों में आप समझ पाएंगे अब कि ए प्लस बी का वैल्यू कितना, ए प्लस बी का वैल्यू कितना तो पांच, और ए बी का वैल्यू कितना, ए बी का वैल्यू हो गया वन, ठीक। यहां तक समझ में आ गई बातें, क्योंकि जब ए स्क्वायर प्लस बी इतना पूरा स्क्वायर प्लस इतना पूरा स्क्वायर जीरो होता है तब ये भी जीरो होता है, ये भी जीरो होता है, तो ए प्लस बी का वैल्यू फाइव, ए बी का वैल्यू वन आ गया। क्लियर है यहां तक किस तरीके से हम यहां पर पहुंच रहे हैं इस रिजल्ट पर। अब देखिए हमको फाइंड करना था ए के घात चार प्लस बी के घात चार, तो, तो अगर ये दिया हुआ है हमें, इतना वैल्यू हमें दिया हुआ है, तो हम जानते हैं यहां से बाकी चीजों को निकालना, जैसे A square plus B square निकालना है तो कैसे निकलेगा, पांच का square minus two A B ऐसे ही निकलेगा, और ए बी का वैल्यू तो वन है, तो यहां से आप डायरेक्टली इसका वैल्यू ट्वेंटी थ्री लिख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको ए के घात चार प्लस बी के घात चार निकालना है तो कैसे निकलेगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर माइनस टू, अब ए स्क्वायर बी स्क्वायर आएगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर फिर से वन हो जाएगा, और ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर यानी ये पूरा वन हो गया, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर होता है फाइव ट्वेंटी नाइन, माइनस का टू करोगे तो यहां पर फाइव ट्वेंटी सेवन आएगा, ठीक, फाइव ट्वेंटी सेवन आएगा, ठीक। क्लियर है यहां पर ये स्टेप्स समझ में आए। चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं यहां पर जो फॉर्मूला मैंने अभी यूज किया, कौन कौन से फॉर्मूले यूज किए उसको एक बार फटाफट हम यहां पर नजर लगा लेते हैं, ठीक है, जो हमने सीखा हुआ है पहले ही।
चलिए यहां से देखेंगे तो हमने क्या क्या यूज किया, हमने देखा कि अगर a plus B का होल स्क्वायर होता है तो a square plus two A B plus B square होता है। तो अगर हमें a square plus B square चाहिए तो क्या करोगे, ए बी का होल स्क्वायर करके माइनस टू ए बी करोगे, यही किया हमने। अब इसका भी स्क्वायर कर दोगे तो फिर से जो वैल्यू है उसमें इन दोनों के पावर में स्क्वायर लग जाएगा और minus two A square B square आ जाएगा। यही हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, ठीक है। और साथ में हमने और क्या यूज किया जो हमने सेकेंड वीडियो में सीख के रखा है। हमने क्या सीखा था सेकेंड वीडियो में, उसको भी एक बार नोट कर लेंगे। ये कि जब A square plus B square plus C square zero होता है, ए भी जीरो होगा, बी भी जीरो होगा, सी भी जीरो होगा, दूसरा कोई सोल्यूशन इसका पॉसिबल नहीं होता, ठीक है। चलिए, तो जैसे कि मैंने आपको बताया मिसलेनियस क्वेश्चंस है, तो पिछले तीन वीडियोस में जो चीजें कवर हुई है उसके रिलेटेड भी क्वेश्चन लूंगा। तो यहाँ पर दोनों कंबाइंड था, यहाँ पर पार्ट वन वीडियो में जो सीखा, पार्ट टू वीडियो में जो सीखा। चलिए आगे देखिए, अब यहां से आपको निकालना है A by B C, B plus C plus B by C plus A plus C by A plus B का वैल्यू है वन। निकालना है हमें इसका value A square by B plus C plus C square by A plus B, B square by C plus A plus C square by A plus B. अब यहां से देखिए इसको सॉल्व करना है तो एक बार फिर से आपको समझना होगा कि ये जो वैल्यू है, ये पूरा वैल्यू है तो क्या है। यहां पूरे वैल्यू को यदि आप गौर से देखें तो आपको ये समझ में आएगा कि यहां पर इक्वेशन एक है, वेरिएबल तीन है, तो डायरेक्टली सॉल्व करने जाओगे टाइम काफी लगेगा। सीधा का सीधा क्या कर सकते हैं हम, c is equal to zero डाल देते हैं, क्योंकि आप दो वेरिएबल को तो कुछ भी मान सकते हैं। तो मैं c को जीरो ले लेता हूं, c को जीरो लेने पर ये पूरा जीरो बन जाएगा, ये c zero बन गया, ये c zero. मतलब गिवन कंडीशन क्या है कि a by B plus B by A बराबर है इक्वल टू वन के, ये हमें गिवन था। फाइंड क्या करना है, तो फाइंड वाले में भी देखोगे तो सी स्क्वायर तो जीरो हो गया, सी स्क्वायर जीरो हो गया, यहां से ये सी जीरो हो जाएगा, ये भी सी जीरो, मतलब कि वैल्यू क्या फाइंड करना है, A square by B plus B square by A बराबर कितना, ये हमें फाइंड करना है। अब देखिए इस रिजल्ट को याद करने की कोशिश करिए, ये ए बाय बी है, ये बी बाय है, जो कि ए बाय बी का व्युत्क्रम है। थोड़ी देर के लिए मैं क्या कर लेता हूं, ए बाय बी को जीरो एक्स मान लेता हूं, ए बाय बी को मैं मान लेता हूं एक्स, तब आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि हम इस रिजल्ट को याद किए हैं पार्ट वन वीडियो में कि अगर ये एक्स होता है तो ये हो गया भाई one by x, one by x equal to one, x plus one by x equal to one में आपने क्या सीखा है, एक्स क्यूब प्लस वन बराबर जीरो होता है, या फिर मैंने आपको बताया था आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि एक्स क्यूब बराबर हो गया माइनस वन, ऐसा भी आप इसको लिख सकते हैं, ठीक। तो एक्स क्यूब क्या है, एक्स क्यूब का मतलब कुछ और नहीं है, यहां पर ए बाई बी है। तो अगर मैं यहां पर ए बाई बी का वैल्यू डाल दूं, इसमें अगर मैं ए बाई बी का वैल्यू डाल दूं तो ये हो जाएगा A cube by B cube plus one equal to zero, मतलब कितना, A cube plus B cube is equal to zero हो गया, A cube plus B cube equal to zero हो गया, ठीक। अब देखिए अगर ये A cube plus B cube zero है तो इसका वैल्यू निकालिए, यहां से एलसीएम आ जाएगा ए बी का, यही तो हमें फाइंड करना है, और ये बन जाएगा A cube plus B cube, A cube plus B cube, तो वैल्यू कितना हो गया, A cube plus B cube का वैल्यू जीरो है, तो यहाँ पर ए इक्वल टू जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्लियर है? तो अगेन कुछ चीजों को हम यूज कर रहे हैं वैल्यू पुटिंग के साथ साथ। पार्ट वन वीडियो में जो चीजें सीखी थी कि x plus one by x one होता है तो एक्स क्यूब प्लस वन बराबर जीरो होता है, इस रिजल्ट को हमने सीखा था वहां पे, उसको हम यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं वैल्यू पुटिंग के साथ साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से आपको सीखना है अलग, यहां पर अगर देखेंगे root three plus x plus root over three minus x divided by root over three plus x minus of root over three minus x. तो देखिए कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो हमने सीख रखा है, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो हम रेशियो प्रपोर्शन में भी सीखे, ठीक है। तो कंपोनेंडो डिविडेंडो जो है बहुत जगह अप्लाई होता है, हम सर्ड्स इंडाइसेस में भी सीखे थे, रेशियो प्रपोर्शन में डिटेल में समझा, सर्ड्स इंडाइसेस में, में, में भी मैंने आपको बताया था, सर्ड्स इंडाइसेस जब पढ़ रहे थे तो उसमें भी मैंने आपको बताया था कि ये जो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो है ये आपके algebra में भी आता है, रेशियो प्रपोर्शन में भी आता है और सर्ड्स इंडाइसेस में भी आता है, ठीक है। और अलग-अलग जगह पे बोट एंड स्ट्रीम में भी कभी-कभी इसका यूसेज हो जाता है, तो बहुत सारी जगह पे इसका यूज होता है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो का। इस सवाल को आप देखेंगे तो पूरा का पूरा कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो का सीधा-सीधा एग्जाम्पल। इसको बटा में वन लिख सकते हैं कि नहीं, इसको बटा में वन लिख देते हैं। तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाओगे तो कम-, इसका मतलब क्या हुआ, इन दोनों को जोड़ना एक बार, यानी न्यूमरेटर में आप क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहां पर ये और ये कट जाएंगे, ऊपर आ जाएगा रूट थ्री प्लस एक्स और ये दो बार आएगा, डिवाइडेड बाय इन दोनों को माइनस करोगे, ऊपर नीचे वाले को माइनस करोगे तो अब ये दोनों कट जाएंगे और नीचे आ जाएगा root over three minus x बराबर कितना है तो two plus one divided by two minus one, two plus one होता है थ्री और टू माइनस वन होता है वन, मतलब ये कितना हो गया तो थ्री बाय वन हो गया। अब हमें जो वैल्यू निकालना है वो तो एक्स है भाई, और एक्स तो रूट के अंदर है, तो क्या करना होगा, रूट ओवर हटाने के लिए दोनों तरफ स्क्वायर कर लेते हैं, इसको भी स्क्वायर और इसको भी स्क्वायर। तो स्क्वायर स्क्वायर करने पर यह बन जाएगा तीन प्लस एक्स डिवाइडेड बाय तीन माइनस एक्स बराबर हो जाएगा नौ। अब फिर से कॉम्पोनेंडो लगाइए, तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो में वीडियो में रेशियो प्रोपोर्शन के क्लियरली मैंने बताया जब three plus x by three minus x इस वाले एक्सप्रेशन में जब कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाता है, लगाते हैं, उसको लगाने के बाद वैल्यू बचता है पहले वाले का जो प्लस के पहले और बाद वाले का एक्स जो कि माइनस के बाद है, ठीक। और यहाँ पे जब कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाओगे तो नौ प्लस एक हो गया दस, क्योंकि यहाँ नौ बटा एक है और नौ मा-, माइनस एक करोगे तो नीचे यहाँ पर आठ आ जाएगा, ठीक। तो एक्स का वैल्यू बताइए भाई कितना आ रहा है, ये कट जाएगा पाँच से, ये कट जाएगा दो, अ, चार से, दो, दोनों के दोनों दो से कट रहे हैं, तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा बारह डिवाइडेड बाय पाँच, ट्वेल्व बाय फाइव जो है सवाल का सही उत्तर है, B is the correct answer, ठीक।
क्लियर? चलिए कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो रिवाइज करना है तो रिवाइज कर लेते हैं, उसको लिख भी सकते हैं आप लोग। यहाँ पर मैंने इसको पहले भी आपको समझाया था कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो जब हम रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ रहे थे। एक बार और आप यहाँ पर नोट कर लीजिए कि जब ए बाय बी बराबर होता है सी बाय डी के, ठीक, तो कॉम्पोनेंडो का मतलब होता है दोनों तरफ प्लस करना, डिविडेंडो का मतलब होता है दोनों तरफ माइनस करना। तो दोनों तरफ प्लस करने पर आता है A plus B by B is equal to C plus D by D, correct. ये होता है भाई कॉम्पोनेंडो। और अगर दोनों तरफ माइनस वन कर दिया जाए तो यहां से आ जाएगा A minus B by B equal to C minus D by D. ये तो हो गया भाई कॉम्पोनेंडो, ये क्या है कॉम्पोनेंडो, और ये क्या है तो ये है डिविडेंडो, करेक्ट। अब अगर आपको कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो एक साथ लगाना है, सी एंड डी जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, क्या कहते हैं C and D, componendo dividendo लगाना, तो इस रिजल्ट को इस रिजल्ट को डिवाइड कर दीजिए सीधा सीधा। अगर डिवाइड कर देंगे तो यहां पर आ जाएगा A plus B divided by A minus B बराबर है C plus D divided by C minus D, correct. Clear है? ए प्लस बी बाय, मतलब देखिए अगर ए बाय बी बराबर सी बाय डी है तो ये भी कॉम्पोनेंडो भी सही है, डिविडेंडो भी सही है, और कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो भी सही है। क्लियर? चलिए अब ये जो रिजल्ट है अगला सवाल का, इसको आप डायरेक्टली याद करके रखिए कि x बराबर two A B by A plus B है। आपसे पूछ लिया जाए x plus A by x minus A बराबर plus x plus B by x minus B, इसका आंसर होता है भाई टू, इसका आंसर होता है टू। इस सवाल को मैंने सर्च इंडाइसेस में भी कराया था, ठीक है। अगर आप चाहते हैं इसका पूरा सॉल्यूशन तो सिंपल सी बात आपको मैं बता देता हूं कि ये जो a है, a को दूसरे तरफ ले आइए तो आ जाएगा x बाय ए बराबर है two B by A plus B, correct, two B by A plus B. Direct आप इसको थ्योरम जैसा याद करके रखिए। और ये जो b है, b को उठा के दूसरी तरफ लाओगे तो x बाय बी बराबर हो जाएगा two A by A plus B, correct. अब इसमें और इसमें दोनों में कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाइए, एक बार इसमें एक बार इसमें, ठीक। जैसे ही मैं इसमें कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाऊंगा तो आ जाएगा x plus A divided by x minus A, ठीक। इसमें आ जाएगा two B plus A plus B. जब न्यूमरेटर में जाते हैं तो दोनों ऐड होता है, मतलब कितना, थ्री बी प्लस ए, और नीचे आओगे तो ये दोनों माइनस होता है, यानी टू बी में इतना माइनस करोगे तो बी माइनस ए आ जाएगा, ठीक। तो x plus A by x minus A बराबर है three B, three B plus A divided by B minus A. इसमें देखोगे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाना तो x प्लस ए आ रहा है, x प्लस बी आ रहा है, divided by x minus B आ रहा है। दूसरे तरफ देखोगे तो ये एड अप हो जाता है तो थ्री ए प्लस बी आएगा और नीचे आ जाएगा ए माइनस बी, करेक्ट। अब सीधे सिंपल क्या करना है, आपको तो वैल्यू यही चाहिए था ना, x plus A by x minus A plus x plus B by x minus B. तो x plus A by x minus A का वैल्यू आपके पास यहां दिया हुआ है, x plus B by x minus B का वैल्यू आपके पास यहां दिया हुआ है। तो क्या हम इसका वैल्यू निकाल सकते हैं? बस इसको और इसको जोड़ देना है। इसका वैल्यू है x plus A by x minus A का वैल्यू ये है और x plus B by x minus B का वैल्यू ये वाला है, तो दोनों को ऐड कर लेते हैं, आंसर आ जाए। क्योंकि यहाँ पर b माइनस ए है, यहाँ a माइनस बी है, दोनों का एलसीएम सेम करने के लिए मैं b माइनस ए ले लेता हूँ। b माइनस ए लोगे तो यहाँ तो थ्री बी प्लस ए ही आएगा। लेकिन चूंकि यहाँ ए माइनस बी था तो ये माइनस नेगेटिव साइन आएगा थ्री ए प्लस बी का। तो अब बताइए भाई उत्तर कितना आएगा, थ्री बी में से बी गया तो बचा टू बी, ए में से थ्री ए गया तो बचा माइनस का टू ए, डिवाइडेड बाय क्या है तो बी माइनस ए। टू को कॉमन निकाल लेते हैं बाहर, टू को कॉमन निकाल लेते हैं तो अंदर बचेगा B minus A, B minus A B minus A cut गया तो ये आंसर कितना है टू है। तो इतने बड़े सॉल्यूशंस को याद रखने से बढ़िया आप थ्योरम बना के रखिए, रिजल्ट बना के रखिए, जितने ज्यादा आप रिजल्ट याद रख सकते हैं बहुत अच्छी बात है। क्योंकि algebra और एडवांस मैथ की अगर मैं बात करूं तो फॉर्मूला और रिजल्ट्स ये दोनों जो है आप जितने अच्छे से याद रख सकते हैं, उसको यूज करना जानते हैं, कब सही फॉर्मूले को यूज करना है, इन सारी चीजों को अगर आप प्रैक्टिस से यूज और अपने कैलकुलेशन में ले आए तो आपका जो है एडवांस मैथ काफी आसान हो जाता है। ठीक है, चलिए अब यहां से कुछ स्पेशल, अ, पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है। कुछ सवाल ऐसे होते हैं जिसमें कभी-कभी प्लस वन करने पर और कभी-कभी माइनस वन करने पर आंसर आ जाता है, जैसे कि ये वाला सवाल है। ठीक है, इसको पहले समझ लेते हैं। यहां पर मैं आपको दो तरीके बताऊंगा इस तरीके के सवाल को सॉल्व करने का। ठीक है, तो पहला तरीका क्या है उसको समझ लेते हैं। पहला तरीका यह है कि यहां पर दिया हुआ है A by one minus A plus B by one minus B plus C by one minus C का वैल्यू वन है। फाइंड क्या करना है, one by one minus A plus one by one minus B plus one by one minus C, ये हमें फाइंड करना है। तो देखिए अगर आप इसको देखें और इसको देखें, अगर मुझे यहां से यहां पर आना है तो मुझे क्या करना होगा। मेरे दिमाग में ये वैल्यू चल रहा है कि अगर मैं यहां पर जो वैल्यू दिया यानी A by one minus A दिया हुआ है plus B by one minus B दिया हुआ है, ठीक, plus C by one minus C दिया हुआ है, इसका वैल्यू कितना दिया, वन दिया। मेरे दिमाग में ये चल रहा है कि अगर मैं यहां से प्लस वन कर लूं और यहां पे एक और बार प्लस वन कर लूं, इसमें एक और बार प्लस वन कर लूं, यानी कुल मिला के मैंने क्या किया, प्लस का थ्री कर दिया। ऐसा करने से क्या होगा कि यहां पर एलसीएम हो जाएगा वन माइनस ए का और ये बन जाएगा A plus one minus A, तो ए और ए कट गया। क्लियर, बात समझ में आ रही। इसको अगर सॉल्व करोगे तो वन माइनस बी आएगा ऊपर और यहाँ पर यहाँ नीचे आएगा क्योंकि एलसीएम बन जाएगा, और ये B plus one minus B बन जाएगा आगे, प्लस ये आगे जो है वन माइनस सी होगा और ये बन जाएगा C plus one minus C. Overall कितना आ गया तो चार आ गया। अब देखिए यहां से आप देख पा रहे हैं, यहां से जो वैल्यू आया वो कुछ और नहीं है, ए और ए कट गया, बी और बी कट गया, सी और सी कट गया, मतलब अल्टीमेटली जो वैल्यू हमारे पास आया वो है one by one minus A, B by one by one minus C और ये हो गया C by one minus C, और इसका वैल्यू कितना आ रहा है, चार आ रहा है। यही तो फाइंड करना था ना। तो कई ऐसे सवाल होते हैं जिसमें एक बार प्लस वन या माइनस वन करने से डायरेक्ट आंसर निकल के आ जाता है, जिसमें से एक फॉर्मेट ये है। ठीक, इसका सेकेंड मेथड भी आप याद करके रखिए, बहुत इफेक्टिव मेथड है सेकेंड मेथड। दूसरा तरीका क्या है उसको भी समझ के रखिए। ठीक, हमें जो फाइंड करना है ये फाइंड करना है, इस रिजल्ट को मैं थोड़ी देर के लिए क्या मान लेता हूं, एक्स मान लेता हूं। इस रिजल्ट को थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूं एक्स। अब देखिए मैं क्या करूंगा, कुछ इस तरीके से इसको जोड़ घटाव करने की कोशिश करूंगा कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो वैल्यू आ रहे हैं वो कट जाए। क्लियर, मैं कुछ इस तरीके से इसको जोड़ घटाव करने की कोशिश करूंगा कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो वैल्यू आ रहे हैं वो कट जाए। जैसे कि सपोज करिए यहां x है, यहां वन है, करेक्ट, यहां वन है, यहां x है। मैं अगर यहां से इसमें से यानी कि x माइनस वन का वैल्यू निकालूं, x माइनस वन का वैल्यू निकालूं तो क्या हो जाएगा, ये जो वन माइनस ए है ये वन माइनस ए एलसीएम बन गया, one minus A one minus A, इसमें से वन माइनस ए होगा तो ऊपर नीचे क्या आ गया, वन माइनस ए और वन माइनस ए ही तो आ गया। यहां से आप देखेंगे इसमें से इसको घटाया, मतलब कि इसमें से इसको घटाया जा रहा है तो वन माइनस बी ऊपर भी है, वन माइनस बी ऊपर नीचे भी है, इसमें से वन माइनस सी ऊपर भी है, वन माइनस सी नीचे भी है, तो इसको सॉल्व करेंगे, ये भी हो गया वन, ये भी हो गया वन, ये भी हो गया one, one plus one plus one हो गया थ्री, ये हो गया एक्स माइनस वन, मतलब एक्स का मान ओवरऑल कितना आ रहा है तो फोर आ रहा है, एक्स का मान कितना आ रहा है फोर आ रहा है। एक्स हमने क्या माना था, वही तो माना था जो फाइंड करना है। तो ये और थोड़ा तेज तरीका होता है, कभी-कभी पहला मेथड जो मैंने बताया वो ज्यादा तेज होता है, कभी-कभी दूसरा मेथड जो मैंने बताया ये ज्यादा तेज होता है। दोनों इफेक्टिव मेथड है, आप दोनों तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर बताइए क्या किया जाए। आप देख रहे हैं यहां पर one by A plus one, A minus one, two by B minus two, three by C minus three का वैल्यू दस है। आपको निकालना है, यहां पर ए है, ठीक है, A by one minus A यानी A by A minus one, B by B minus one two और C by C minus three, ये हमें निकालना है। तो सिंपल है, plus one plus one plus one कर लेते हैं, तीनों तरफ आ जाएगा। देखिए पहला मेथड से सॉल्व करेंगे, ये जो वैल्यू है इसमें क्या है one by A minus one, ठीक, plus two by two by B minus two, ठीक, plus three by C minus three equal to कितना टेन। तो अगर मैं प्लस वन यहां पे भी करूं, प्लस वन यहां पे भी करूं, प्लस वन यहां पे भी करूं, तो ओवरऑल प्लस थ्री हो जाएगा यहां पे। यहां तक क्लियर है बातें? तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो यहां पर ए माइनस वन आएगा, ये हो जाएगा one plus A minus one, correct. दूसरा वाला two plus B minus two हो जाएगा divided by B minus two, plus तीसरा वाला सी माइनस थ्री है तो ये बन जाएगा three plus C minus three, जो कि यहां पर आ गया तेरह। अब आप खुद बताइए यहां पर क्या हुआ, देख पा रहे हैं कि प्लस वन माइनस वन कट गया, प्लस टू माइनस टू कट गया, प्लस थ्री माइनस थ्री कट गया है, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूं, A by one minus A ये हट जाएगा, B by one minus B, B minus two, C by C minus three, इसी का वैल्यू तो निकालना था जो कि हो गया तेरह। तो आप इन कैलकुलेशंस को एक्चुअली पेन चलाने की आवश्यकता नहीं है, ये मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा। आप देखते साथ इसको माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं और उसकी प्रैक्टिस आप करिए और आप फटाफट यहां पर तेरह को मार्क कर सकते हैं आंसर जस्ट बाय सीइंग और माइंड में कैलकुलेशन कर करके, ठीक है। चलिए अब मैं यहां से आपको बताता हूं दूसरा वाला अप्रोच जो मैंने अभी अभी बताया आपको। इसको हम क्या लेंगे, एक्स लेंगे। अब आप खुद बताइए कि ए माइनस वन चाहिए तो मैं क्या करूंगा, एक्स माइनस दस कर लूंगा, और जैसे ही एक्स माइनस दस है यहां पर a minus one, a minus one LCM हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा a minus one by A minus one, ये बन जाएगा बी माइनस टू का एलसीएम, ऊपर बी माइनस टू आ रहा है, ठीक, ये टू है नीचे, प्लस सी माइनस थ्री और ऊपर भी सी माइनस थ्री होगा, मतलब तीनों के तीनों कट गए और one plus one plus one three हो गया, three is equal to x minus दस आ रहा है, मतलब एक्स का वैल्यू कितना है तो दस प्लस तीन मतलब कि तेरह आ जाएगा, ठीक, थर्टीन। क्लियर है? तो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, this is the correct answer. यहां तक समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर one by x plus one plus two by y plus two plus एक हजार नौ बाय जेड बाय एक हजार जेड प्लस एक हजार नौ का वैल्यू वन है, तो x by x plus one, y by y plus two plus z by z, z by z plus one hundred, one thousand nine का मान क्या है हमें निकालना है। तो अब बताइए कैसे सॉल्व करें। यहां पर देखिए दोनों तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ज्यादा बेहतर क्या होगा कि अगर मैं इसको मान लेता हूं एक्स, इसको मान लेता हूं एक्स, तो मैं दोनों को ऐड कर लूंगा, किसको किसको, एक्स और मतलब इस वाले को और इस वाले को, दोनों को ऐड कर लेते हैं, तो ये एक्स प्लस वन हो गया। अगर दोनों ऐड हो गए, क्योंकि यहाँ राइट हैंड साइड में वन है, यहाँ पर एक्स है, तो ये एक्स प्लस वन हो जाएगा। इन दोनों को ऐड करेंगे तो नीचे एक्स प्लस वन है, ऊपर भी एक्स प्लस वन है, ये वन बन जाएगा, ठीक। एक्स प्लस वन नीचे भी है, एक्स प्लस वन ऊपर भी है, ये दोनों कट जाएंगे। दूसरे वाले को देखोगे तो वाई प्लस टू यहाँ पर भी है और वाई प्लस टू यहाँ पर भी है। तीसरे वाले को देखोगे तो z plus एक हजार नौ ऊपर भी है और z plus एक हजार नौ नीचे भी है। दोनों को यदि हम सॉल्व करें तो यहां से वन, ये भी हो गया, ये भी वन हो गया, ये भी वन हो गया, मतलब one plus one plus one हो गया थ्री बराबर है एक्स प्लस वन, यानी एक्स का मान कितना आ गया तो एक्स का मान हो गया थ्री माइनस का वन जो कि हो जाएगा टू, ठीक है, तो टू इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये तो हो गया सेकंड वाला अप्रोच। फर्स्ट वाले अप्रोच के लिए इस बार आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा। अगर पहला अप्रोच चाहिए, पहला अप्रोच क्या हो जाएगा, पहला अप्रोच अगर आपको देखना है, यहां पर क्या करना होगा, one by x plus one है ना, इसमें माइनस वन कर लेंगे, one by x plus one में भी minus one, two by y plus two में भी माइनस वन, एक हजार नौ बाय जेड प्लस एक हजार नौ में भी माइनस वन, ठीक। तो यहाँ पे प्लस साइन था, यहाँ भी प्लस साइन था, तो ओवरऑल हम क्या कर रहे हैं, इस राइट हैंड साइड वाले वन में माइनस का तीन हम कर रहे हैं। क्लियर? तो बताइए कितना आएगा, यहां से एलसीएम नीचे का आ गया एक्स प्लस वन, ऊपर जाएगा तो one minus x minus one आ रहा है, प्लस वाई प्लस टू हो गया दूसरे वाले का एलसीएम, यहां पर two minus y minus two आ जाएगा। तीसरे वाले का वैल्यू क्या है, जेड प्लस एक हजार नौ, मतलब एक हजार नौ माइनस का जेड माइनस का एक हजार नौ आ जाएगा। इसका ओवरऑल वैल्यू कितना है तो माइनस का टू आ रहा है, ठीक, माइनस का टू आ रहा है। अब यदि इसको सॉल्व करें तो आप खुद देखिए यहां से क्या वैल्यूज कट रहे हैं। ये प्लस वन माइनस वन कट गया, प्लस टू माइनस टू कट गया, और प्लस एक हजार नौ और माइनस का एक हजार नौ कट गया। मतलब वैल्यूज जो हमें मिले फाइनली वो ये मिला कि minus x by x plus one minus y by z y plus two होगा, ये एक्चुअली वाई है, और minus Z by Z plus एक हजार नौ बराबर माइनस टू है। तो हमको तो प्लस का वैल्यू चाहिए था ना, तो दोनों तरफ क्या करेंगे, इसको प्लस यानी कि माइनस वन माइनस वन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर टू आएगा। तो दोनों अप्रोच यहां पर सही है, आप दोनों से कर सकते हैं, कभी-कभी प्लस वन करना पड़ता है, कभी-कभी माइनस वन करना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब देखिए यहां पर आपको क्या फाइंड करना है, ये वैल्यू दिया हुआ है, ये वाला वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड किया जाए, अब देखिए यहां से अगर यहां पर आपको आना है तो समझना होगा कि वैल्यूज जो दिए हैं इसमें मेरा बीसी कट जाना चाहिए, और बीसी काटने का एकमात्र तरीका यही दिख रहा है कि मैं plus one plus one plus one इसे कर लूं, ठीक है। तो कैसे इसको प्लस वन करेंगे देखिए, आइए समझते हैं। ये जो वैल्यू है, ठीक है, ये जो वैल्यू है इसको जो है A square plus B C यानी minus B C by A square plus B C है, ये ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, ठीक है। प्लस दूसरे वाले में क्या दिया है, B square minus C A divided by B square plus C A, ये दिया है। तीसरे वाले में plus C square minus A B divided by C square plus A B है। हमें क्या चाहिए भाई, तो हमें जो वैल्यू चाहिए, एक्चुअली यहां पर हिंदी में टाइपिंग मिस्टेक है, ये नहीं है यहां पर, हमें एक्चुअली जो मान निकालना है वो इसका मान निकालना है, यानी A square by A square plus B C, B square by B square plus C A, C square by C square plus A B, इसका मान हमें निकालना है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर प्लस वन, यहाँ पे भी प्लस वन और यहाँ पे भी प्लस वन करेंगे, और ओवरऑल इसका वैल्यू वन था तो हमने तीन जोड़ लिया, यहाँ पे थ्री जोड़ लिया। क्लियर है, मतलब ये भी ऐड होगा, ये भी ऐड होगा, ये भी ऐड होगा। जैसे ही ऐड करोगे तो देखिए क्या मिलेगा, ये बन गया A square plus B C, correct है। यहां पर A square minus B C plus A square plus B C आएगा। यहां तक समझ में आ रही बात है। मतलब देखिए ओवरऑल क्या हुआ, बी सी से बी सी कट गया, बी सी बी सी कट गए, क्योंकि प्लस में एक था एक माइनस में था, तो ऊपर two into A square plus B square मिल रहा है, मतलब टू इंटू ए स्क्वायर मिल रहा है। मतलब यहां से आपको जो मिलेगा two into A square by A square plus B C मिलेगा। उसी प्रकार यहां से क्या आएगा, तो टू आएगा यहां पर भी, तो टू को मैं बाहर निकाल लेता हूं, यहां जो वैल्यू आएगा वो आएगा B square by B square plus C A. तीसरे वाले की बात करूं तो यहां पर भी सी स्क्वायर आएगा, C square divided by C square plus A B, correct. और इसका ओवरऑल वैल्यू कितना है, तो चार है, तो चार से इसको काट लेते हैं दो को, तो यहां पर जो वैल्यू आ रहा है वो टू आ रहा है, ठीक। तो कहीं कहीं पे आपका जो है पहला वाला अप्रोच ज्यादा अच्छा रहता है, कहीं कहीं पे वो वाई वाला या एक्स वाला जो वैल्यू मैंने लिया था उससे ज्यादा तेजी से आंसर आता है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, किसी में फर्स्ट मेथड लगाओगे, किसी में सेकंड मेथड लगाओगे, इस तरीके के एक्सप्रेशन देखने से। चलिए अब इसका उत्तर बताइए क्या आएगा। हमको यहां पर दिया है कि A by one minus two A plus B by one minus two B plus C by one minus two C का वैल्यू इतना है वन बाय टू, और आपको one by one minus two A, one by one minus two B, one by one minus two C निकालना है। तो मैं मान लेता हूं इसको एक्स, इसको हम मान लेते हैं एक्स। इस टू को मैं क्या करूंगा, ऊपर भेज दूंगा, तो ये टू तीनों में मल्टीप्लाई होगा तो बन जाएगा two A by one minus two A, plus two b by one minus two b plus two c by one minus two c का वैल्यू कितना हो गया, अब वन हो गया, क्योंकि ये हाफ था ना, हाफ का मैंने टू उठा के दूसरे तरफ भेज दिया। अब आप ही मुझे बताइए कि क्या किया जाए कि हमारा आंसर फटाफट आ जाए, हमें तो इसका वैल्यू चाहिए। तो one minus two c, one minus two b, one minus two a तीनों कटने चाहिए। और यहां पर अगर वन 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 है तो मैं इसको और इसको माइनस कर दूंगा, इसको और इसको माइनस कर दूंगा, तो ऊपर वैल्यू क्या है, यहाँ राइट हैंड साइड में आएगा x minus one, right hand side में वैल्यू क्या आएगा एक्स माइनस वन, और यहां पे आएगा one minus two a divided by one minus two a, यहां पर वैल्यू आएगा one minus two b divided by one minus two b, यहां पर वैल्यू आ जाएगा one minus two c divided by one minus two c. तो तीनों कट गए, ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी कट गया, मतलब one plus one plus one हो गया थ्री इज इक्वल टू हो गया एक्स माइनस वन, वन दूसरे तरफ आएगा तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक्स का वैल्यू हो जाएगा थ्री प्लस वन जो कि हो गया फोर। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक आप मेरी बात से सहमत होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है ए स्क्वायर बराबर बी प्लस सी है, बी स्क्वायर बराबर सी प्लस ए, सी स्क्वायर बराबर ए प्लस बी है, तो one by one plus A plus one by one plus B plus one by one plus C का वैल्यू क्या है। ठीक है, तो यहां पर आपको बताना है कि ए स्क्वायर का मान बी प्लस सी है, बी स्क्वायर का मान सी प्लस ए, सी स्क्वायर का मान अगर ए प्लस बी है तो one by one plus A plus one by one plus B plus one by one plus C क्या है। ठीक, कैसे निकाला जाए, सोचिए कि यहां पर हम क्या करें कि हमारा जो है सिमेट्रिक, यानी कि सबसे पहली बात तो one by one plus A नीचे आना चाहिए। तो इस एक्सप्रेशन को देखकर सोचिए क्या किया जाए। मैं यहां पर अगर ए स्क्वायर बराबर बी प्लस सी लिख रहा हूं तो यहां क्या नहीं है, राइट हैंड साइड में ए नहीं है, तो मैं क्या करूंगा अपने मर्जी से यहां ए और यहां पर ए दोनों तरफ लिख लेते हैं। इससे फायदा ये होगा कि अगर मैं यहां से ए को कॉमन निकालूं तो अंदर बच रहा है A plus one, right hand side में आ रहा है A plus B plus C, correct. अब जैसे ही आप इस चीज को देख पा रहे हैं, मैं अगर A plus B plus C को उठा के इधर भेजूं और वन ए प्लस वन को दूसरे तरफ भेजूं तो actually A by A plus B plus C बराबर कितना है, तो one by A plus one है। क्या आप मेरी इस बात से सहमत है? मतलब ये जो one by one plus A है, one by one plus A, इसका वैल्यू क्या है, तो ये है A by A plus B plus C, A by A plus B plus C. अब जो यहां पर हमने ऑपरेशन किया, अ, one by A plus one को निकालने के लिए, वही ऑपरेशन आप बी में भी करेंगे तो यहां बी ऐड होगा, मतलब इसका वैल्यू आ जाएगा plus B by A plus B plus C. और वही ऑपरेशन आप तीसरे वाले में करेंगे, यानी सी स्क्वायर बराबर ए प्लस बी है, दोनों तरफ सी जोड़ोगे तो C by, a, A plus B plus C आ जाएगा, वन बाय सी का मान, तो यह है C by A plus B plus C. मतलब सिंपल सी एक लाइन में जो है आप ऐसा लिख सकते हैं कि A plus B plus C का वैल्यू जो है ये कुछ और नहीं है, ये है A plus B plus C by A plus B plus C, यानी ये टोटल ओवरऑल कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, मतलब ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहां पर जो है आपको वैल्यू दिया हुआ है x by A plus y by B equal to three और x by B plus y minus of y by A equal to nine. तो इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है, ठीक। देखिए अगर आप यहां पर ऑप्शन को गौर से देखें तो ऑप्शन जो है वो आपके ए और बी के टर्म्स में है। देखिए अगर सवाल कुछ इस तरीके से होता कि x प्लस ए बराबर है, सपोज कोई वेरिएबल है t और y माइनस बी बराबर है, ठीक है, टू टी, तो मैं क्या करता, और यहां पर अगर ऑप्शंस जो है ऑप्शन आपके x a b और y के टर्म्स में होते तो मैं क्या करता, इसमें से t को दोनों में से हटाने की कोशिश करता क्योंकि यहां t नहीं है, ठीक। यहां पर अगर आप ऑप्शन को देखेंगे तो क्या नहीं है, आप देख रहे हैं एक बार यहां पर थ्री दिया हुआ है, एक बार यहां पर नौ दिया हुआ है, लेकिन क्या यहां पर आपको कोई कांस्टेंट टर्म अलग से दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। मतलब यहां पर जो है इसको भी हम नौ बना देते हैं, इसको भी नौ बना देते हैं, तो दोनों के दोनों इक्वल हो जाएंगे और हम यहां पर नंबर को ही एलिमिनेट कर देंगे, वेरिएबल को ना एलिमिनेट करके डायरेक्टली नंबर को एलिमिनेट कर देंगे। मतलब ये क्या है, तो x by A plus y by B, ठीक है, बराबर किसके था, थ्री के था। और आप जानते हैं कि अगर मैं इसमें थ्री मल्टीप्लाई कर दूं दोनों तरफ तो ये बन जाएगा नाइन, और सवाल में नाइन बराबर दूसरा वैल्यू दिया है यानी x by B minus of y by A, मतलब x by B minus y by A का मान भी नाइन है। और अगर इसमें से थ्री मल्टीप्लाई हो जाए, ब्रैकेट ओपन करोगे तो दोनों तरफ थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसमें three x plus three y का value three x by A plus three y by B का वैल्यू भी नाइन है, तो दोनों के दोनों इक्वल है। तो इसमें से मैं नौ, नौ को एलिमिनेट करके इन दोनों को इक्वल कर देता हूं, तो इससे हमारा जो है वैल्यू निकल जाएगा कि x बाय वाई का मान जो हमें निकालना था वो क्या है। तो x बाय वाई अगर हमें चाहिए तो सारे x वाले टर्म्स को एक तरफ ले चलते हैं, सारे y वाले टर्म्स को दूसरे तरफ ले चलते हैं। तो अगर मैं यहां से x बाय बी देख रहा हूं, यहां पर x बाय ए देख रहा हूं, ठीक है, तो अगर ये y है, हम क्या करेंगे, y को एक तरफ ले आते हैं, तो y three y by b, ये y बाय ए इधर आएगा तो प्लस y बाय ए हो जाएगा, ठीक है, और दूसरे तरफ x बाय बी है, माइनस का थ्री एक्स बाय ए आ जाएगा। तो दोनों में एलसीएम तो एक ही आ रहा है, मतलब दोनों में यहां पर भी ए बी आएगा, यहां पर भी ए बी आएगा, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो ए यहां पर आएगा तो थ्री ए प्लस बी होगा, मैं y को कॉमन निकाल लेता हूं, x को यहां से कॉमन निकालोगे तो a माइनस थ्री बी आएगा, correct. A B A B cut गए। अब x डिवाइडेड बाय y चाहिए अपने, अपने को, तो y मैंने यहां भेजा, इसको यहां भेज देंगे तो three a plus b, three a plus b divided by ये दूसरी तरफ आएगा तो a माइनस बी आएगा, a माइनस थ्री बी, ठीक है, a माइनस थ्री बी। बताइए कौन सा ऑप्शन सही है, थ्री ए प्लस बी यहां दिख रहा है और divided by A minus B भी यहीं दिख रहा है, मतलब ऑप्शन ए जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर सारी बातें।
चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। इस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चंस में क्या करना है, एलिमिनेशन वाला मेथड जो है ये आपको समझ में आया होगा। कभी-कभी कोई वेरिएबल एलिमिनेट करना पड़ता है, लेकिन यहाँ तो सीधे के सीधे आपका नंबर ही एलिमिनेट हो रहा है, क्योंकि सारी चीजें एक्स वाई बी और ए के टर्म्स में चल रही है, कोई भी कांस्टेंट टर्म वहां पे दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक। तो हम क्या किए, हमने नंबर ही एलिमिनेट कर दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, x बराबर सात है, x के घात पांच माइनस आठ एक्स के घात चार, एट के घात यहां पर फिर eight to the power eight into x cube minus eight x square plus eight x minus one का वैल्यू क्या है, आपके पास इतने सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। देखिए इस सवाल में एक ट्रिक छुपा हुआ है। जब भी आप यहां पर ऐसा देखते हैं कि वैल्यू यहां पर x का दिया हुआ है सात और इसके कोएफिशिएंट में ये जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है, ठीक है, इस एक्सप्रेशन में आप देखेंगे तो इसके सामने आठ है, x के घात चार, एक्स क्यूब के घात घात में भी यहाँ पर आठ है, एक्स स्क्वायर के सामने भी यहाँ पर आठ है और x के सामने भी आठ है। तो सारे कोएफिशिएंट जो है वो x का जो वैल्यू दिया उससे एक ज्यादा है। तो हम क्या करेंगे, इस सभी को जितने भी आठ दिख रहे हैं इस आठ को हम सात प्लस एक में तोड़ देंगे, सात प्लस एक में इसको भी तोड़ देंगे, इसको भी सात प्लस एक में तोड़ देंगे, इसको भी सात प्लस एक में तोड़ देंगे, इसको भी सात प्लस एक में तोड़ देंगे। तो इससे क्या होगा, ये जो फाइंड करना था x के घात पांच है माइनस ऑफ ये हो, ये क्या है भाई सात प्लस एक है, सात प्लस एक मल्टीप्लाइड बाय एक्स के घात चार, मतलब देखिए ये एक्स के घात चार सात से भी मल्टीप्लाई होगा और वन से भी, मतलब इस minus of eight x to the power of four को मैं ऐसा तोड़ दूंगा minus of seven x to the power of four minus of x to the power four, दो तरीके से इसको तोड़ देंगे। अगला वाला जो प्लस एट, एट एक्स क्यूब है इसको seven x cube plus x cube में तोड़ देते हैं, ठीक। इसके बाद एक्स स्क्वायर माइनस में है, एट एक्स स्क्वायर माइनस में, तो इसको minus seven x square minus x square में तोड़ देते हैं, इसको तोड़ देते हैं भाई सेवन एक्स प्लस में और प्लस एक्स में तोड़ देते हैं और लास्ट में एक माइनस का वन बचा हुआ। इससे फायदा क्या हो रहा है आप बताइए, क्या आप इस चीज को समझ सकते हैं कि x का वैल्यू क्या है, तो x का वैल्यू है सात, x का वैल्यू क्या है तो x का वैल्यू है सात। अब x to the power of seven का मतलब सात को पांच बार मल्टीप्लाई करना, माइनस सात into x to the power of four मतलब सात को चार बार मल्टीप्लाई करना, सात को चार बार मल्टीप्लाई करना और सात को एक बार अलग से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है, इसका मतलब फिर से यही है कि सात को पांच बार मल्टीप्लाई करना, मतलब सात के पावर पांच माइनस सात के पावर पांच, ये भी सात के पावर पांच है, ये भी सात के पावर पांच है, तो ये दोनों कट जाएंगे। इसी प्रकार ये जो है minus of seven to the power of four है और ये plus two seven to the power of four है, मतलब ये दोनों भी कट जाएगा। अगला वाला ये जो वैल्यू है ये सात के क्यूब है और ये जो वैल्यू है माइनस सात का क्यूब है, दोनों कट जाएंगे, ठीक है। और ये माइनस एक्स स्क्वायर है मतलब सात square plus seven into x है, सेवन इंटू सेवन मतलब सात इंटू सात मतलब सात का स्क्वायर प्लस में, सब कट गया, ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी कट गया, सारे वैल्यूज कट गए। क्या बच गया लास्ट में, केवल बच गया एक्स माइनस एक।
x का मान तो है ना अपने पास सात, तो इसकी जगह डाल देते हैं, तो ओवरऑल हमारा आंसर आ जाएगा सात माइनस एक जो कि हो जाएगा छः, सिक्स। क्लियर? तो बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक आप समझ, समझ में आ गए इस तरीके के पैटर्न ऑफ क्वेश्चन में क्या करना है। कोएफिशिएंट जो है, जो x का मान दिया उससे एक ज्यादा दिया हुआ है, कुछ मत करिए, डायरेक्टली इसमें उस कोएफिशिएंट को जो वैल्यू दिया x का प्लस वन, इस तरीके से उसको तोड़ दीजिए सारे वैल्यूज को, सिंप्लीफाई हो जाएगा। एक तरीके से कट रहे हैं सारे वैल्यूज, आखिर में केवल जो बच रहा है उसमें आप x का मान डाल के आंसर निकाल सकते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं आपके एग्जाम में, जैसे कि ये सवाल है जिसमें आपको सॉल्व नहीं करना होता, आपको सिलेक्ट करना होता है। सवाल पढ़िए, यहां दिया हुआ है x का मान बताइए जो इस भिन्न को संतुष्ट करे, यानी कि इस पूरे मान को संतुष्ट होना चाहिए, जिसमें x plus a square plus two c square by b plus c है, x plus b square plus two a square divided by x c plus a, x plus c square plus two b square divided by a plus b बराबर जीरो है। अब यहां पर अगर आप इसको सॉल्व करने जाएंगे आपका जो है काफी समय लग जाएगा, लेकिन आप इस बात को समझिए, आप एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम दे रहे हैं जिसमें आपके पास यहाँ ऑप्शन है, तो आप यहाँ पर स्मार्टली ऑप्शन को चूज करिए। ठीक, अब आप बताइए यहाँ पर जीरो बने तो कैसे बने। आप देखिए यहाँ एक एक टर्म को देखना चालू करिए। ऊपर क्या है, x plus a square plus two c square divided by b plus c. तो मैं ऐसा कोई ऑप्शन चूज करूंगा जिसमें x का मान डालने से मेरा नीचे का जो b plus सी है, ये b plus सी किसी भी हाल में कट हो जाए। क्या वैल्यू लेना चाहिए। अब देखिए सारे ऑप्शन यदि आप देखेंगे तो समझ में आता है कि यहां से ए स्क्वायर का तो कोई काम नहीं है, ए स्क्वायर किसी भी हालत में कटना चाहिए। तो इस पहले वाले में जो प्लस ए स्क्वायर है और तीसरे वाले में जो प्लस ए स्क्वायर है इसको तो काट ही देते हैं, बचा क्या, बी और सी बचा, जिसमें माइनस ए स्क्वायर है माइनस बी स्क्वायर। लेकिन थोड़ा सा आप सोचेंगे तो यहां पर थोड़ा सिमेट्रिसिटी है बी वाले में। अगर मैं बी वाले में बी वाले को यहां पर डालूं तो minus a square minus b square minus c square, ये हो गया ए एक्स का मान, प्लस का ए स्क्वायर आ रहा है, प्लस का टू सी स्क्वायर आ रहा है, correct, divided by b plus c डाल देते बी प्लस सी। तो इससे क्या होगा, minus a square minus a square cut जाएगा, एक सी स्क्वायर इससे कट जाएगा, मतलब ऊपर न्यूमरेटर में जो वैल्यू आया वो आया c square plus b square, sorry c square minus b square divided by b plus c. तो बी प्लस सी जो है इसको काट देगा क्योंकि ये a plus b into a minus b के फॉर्म में, मतलब ऊपर जो वैल्यू आ रहा है वो सी माइनस बी आ रहा है, करेक्ट। ऊपर जो वैल्यू आ रहा है वो सी माइनस बी आ रहा है, मतलब यहां से सिंप्लीफाई हो जाएगा, एक सी माइनस बी आएगा, एक बी माइनस ए आएगा, एक ए माइनस सी आएगा, सारी चीजें जो है वो कट जाएंगी। मतलब यहां से आप स्मार्टली ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं, बी जो है इसका उत्तर होगा, क्योंकि अगर यहाँ टू सी स्क्वायर हो गया, टू सी स्क्वायर होने पर ये तो ठीक है समझ में आता है, ऊपर वाला कट गया, टू सी स्क्वायर जो है पूरा का पूरा कट जाएगा, ऊपर एक बी स्क्वायर बचा रहेगा जिसको कि आप B C B plus C से नहीं काट पाएंगे, तो केवल यही वाला एकमात्र ऑप्शन ऐसा दिख रहा है जो सिमेट्रिक है और सारे चीजों में सी प्लस ए को भी काट देगा, ए प्लस बी को भी काट देगा, ऊपर बी माइनस ए आएगा, यहाँ पर सी माइनस ए आएगा, यहाँ पर बी माइनस सी आएगा, सारी चीजें जो है कट जाएंगी और आपका आंसर जीरो आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप स्मार्टली ऑप्शंस को चूज करेंगे। तो सिमिलर पैटर्न का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर जो आपके स्क्रीन पर है। यहां से देखिए अब आपको क्या करना है, अब आपको फिर से यहाँ से ऑप्शंस चूज करने हैं, स्मार्टली चूज करेंगे कि बताइए कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन चूज करने से हमारा आंसर सही निकले। क्या दिया है भाई? दिया यह है कि आप जब m minus a square divided by b square plus c square करते हैं और वैसे ही आप b के साथ किए m माइनस बी स्क्वायर है तो नीचे c square plus a square है, ऊपर m माइनस सी स्क्वायर है तो नीचे a square plus b square है, बराबर कितना है तो इक्वल टू यहाँ पर थ्री है, इक्वल टू कितना है थ्री है। M का मान निकालना है तो बताइए कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो आपको ये वैल्यू दे। क्लियरली देखने से समझ में आता है ये जो बी वाला ऑप्शन है, बी वाला ऑप्शन है, क्योंकि जैसे ही मैं इसको डालूँगा तो m के जगह पे यहाँ पर a square plus b square plus c square minus a square आ रहा है divided by b square plus c square, ठीक। तो यहाँ एक्चुअली क्या हुआ, ए स्क्वायर ए स्क्वायर कट गया, ऊपर b square plus c square है, नीचे b square plus c square है। मतलब जैसे ही मैं m का ये वैल्यू डालता हूं तो ये दोनों वैल्यू कट जाते हैं ऊपर नीचे, क्योंकि ऊपर भी b square plus c square, नीचे भी b square plus c square, तो वन बन गया। ये भी वन बन जाएगा, ये भी वन बन जाएगा, ये भी वन बन जाएगा। आंसर जो है ओवरऑल यहाँ पर थ्री आ रहा है, मतलब a square plus b square plus c square ही एक ऐसा ऑप्शन है जो यहाँ पर इसको सेटिस्फाई कर रहा है। बाकी चीजों को अगर आप यूज करोगे तो b square plus c square नहीं कटेंगे, ठीक। तो ऑप्शन चूज करिए, सोचिए यहाँ पर क्या होगा, a square plus b square plus c square ही एकमात्र ऐसा ऑप्शन दिख रहा है जो यहाँ पर इसको सेटिस्फाई करे, इक्वल टू थ्री दे दे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, x plus one by x बराबर c plus one by c है, तो क्या होगा? देखिए अगर मैं यहां पर इसके अलावा कुछ भी लूं, c लूं तो c plus one by c ठीक था, लेकिन c square plus one by c square क्या इसके बराबर है? नहीं। अगर मैं c लूं तो ठीक था, लेकिन two c plus one by two c इसके बराबर है? नहीं है। क्या मैं यहाँ जीरो ले सकता हूं? इनफाइनाइट बन जाएगा, मतलब ये तीनों तो सीधे एलिमिनेट हो गए। सीधा सीधा आप समझ रहे हैं कि अगर मैं इसको c लूं तो बन जाएगा c plus one by c जो कि इसके बराबर है। अगर मैं इसको वन बाय सी भी ले लूं तो ये बन जाएगा one by c, one by c, और दूसरा वाला वन बाय एक्स है तो one plus one by x हो जाएगा, तो वन बाय सी होगा अगेन, जो कि है c plus one by c, दोनों के दोनों क्या है तो c plus one by c. मतलब ए ऑप्शन जो है ये सही, डायरेक्ट ऑप्शन चूज करिए, देखिए यहाँ पर क्या सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि x cube plus two x square minus five x plus k is equal to zero, x plus x से पूरी तरह से विभाजित होती है, तब k का मान क्या है आपको बताना है, ठीक। ये जो आपका पॉलिनोमियल दिया हुआ है ये आपके पूरे के पूरे x प्लस वन से विभाजित होता है, तो आपको बताना है k का मान क्या है। देखिए थोड़ा सा समझ लेते हैं इस चीज को, ठीक, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आप समझ लीजिए पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है। देखिए पॉलिनोमियल होता है कि इसमें क्या हो तो एक वेरिएबल हो, एक वेरिएबल होना चाहिए। सेकेंड, इसका जो पावर होता है, इसके जो भी वेरिएबल है, वेरिएबल को अगर आप जोड़कर लिख रहे हैं या घटाकर लिख रहे हैं तो इसके जो पावर होते हैं वो पॉजिटिव इंटीजर्स होने चाहिए।
पॉजिटिव इंटीजर्स, ठीक है। आप यहाँ पर फ्रैक्शनल वैल्यूज नहीं लिख सकते, नेगेटिव वैल्यूज आप नहीं लिख सकते, ठीक है। तो ये दो चीज अगर सेटिस्फाई करता है कोई एक्सप्रेशन तो उसे हम कहते हैं कि ये एक पॉलिनोमियल है, ठीक है, ये एक पॉलिनोमियल है। जैसे कि अभी अगर मैं कुछ एग्जांपल दे दूं तो x के घात पाँच plus x cube minus three x plus एक लिखा हुआ है, तो ये एक पॉलिनोमियल है, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक ही वेरिएबल है, एक ही वेरिएबल है, मतलब यहाँ पर x मात्र, एकमात्र यहाँ पर वेरिएबल आपको दिख रहा है। तो x के घात पाँच, यहाँ x के घात तीन, x और यहाँ पर वन दिया हुआ है। इस पॉलिनोमियल का जो डिग्री है, इसका डिग्री क्या है, तो ये है पांच। क्यों? क्योंकि इसके हाईएस्ट पावर में यहाँ पर दिया हुआ है पांच, ठीक। दूसरा एक और एग्जांपल मैं आपके सामने लिख देता हूं इस तरीके से, जैसे लिया हुआ है two x to the power of four minus x to the power of three plus two x का स्क्वायर रूट प्लस फाइव बराबर कुछ दिया हुआ है। ये जो है आपका पॉलिनोमियल नहीं है, क्योंकि आपने x के घात पे क्या कर दिया, तो आधा डाल दिया, ये पॉलिनोमियल नहीं है, लेकिन ये जो है पॉलिनोमियल है। इसी प्रकार अगर कोई नेगेटिव वैल्यू आ जाता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक और एग्जांपल मैं लिखता हूँ x plus one by x, क्या ये पॉलिनोमियल है? तो ये भी पॉलिनोमियल नहीं है, क्योंकि ये x के घात में जो है, इस x के घात में क्या है, x के घात में माइनस वन लिखा हुआ है। तो पॉजिटिव इंटीजर्स होने चाहिए और एक ही वेरिएबल होना चाहिए, तो ये पॉलिनोमियल कहलाएगा। जैसे कि अगर मैं लिखूं x plus y square plus z cube, क्या ये पॉलिनोमियल है? तो ये भी पॉलिनोमियल नहीं है, क्योंकि यहां पर आपका एक से ज्यादा यहां पर वैल्यूज है। तो ये एक तरीके से एक एक्सप्रेशन है जिसमें से आप कह सकते हैं कि यहां पर तीन वेरिएबल है, ठीक है। तो अगर एक से ज्यादा वेरिएबल हो गया तो पॉलिनोमियल नहीं होता है, ठीक। अब सपोज करते हैं कि कोई एक पॉलिनोमियल मैंने ले लिया, कोई एक पॉलिनोमियल मैंने ले लिया एफ ऑफ एक्स बराबर है a x square plus b x, यानी कि ए एक्स क्यूब चलिए ले लेते हैं, यहां से कुछ और ले लेते हैं, a x cube plus b x square plus c x plus d, ठीक है। ये हमने एक पॉलिनोमियल ले लिया। तो फैक्टर थ्योरम आप लिख सकते हैं या रिमाइंडर थ्योरम आप लिख सकते हैं इसको, फैक्टर थ्योरम, या कहीं कहीं पे आपको रिमाइंडर थ्योरम भी दिखाई देगा, ठीक है। चलिए थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें, समझेंगे। अगर यहां पर दिया हुआ है कि अगर फैक्टर थ्योरम यानी कि क्या है, गुणनखंड का प्रमेय, अगर यहां पर दिया हुआ है कि एफ ऑफ एक्स जो है, एफ ऑफ एक्स का, एफ ऑफ एक्स का फैक्टर जो है ये एक्स माइनस ए है, एक्स माइनस अल्फा है, ठीक है। ये आपका फैक्टर है, ये क्या है, एफ ऑफ एक्स का फैक्टर है, ये क्या है, एफ ऑफ एक्स का फैक्टर है। फैक्टर लिख सकते हो या कह सकते हो एफ ऑफ एक्स जो इससे पूरी तरह से विभाजित होता है, ठीक है, पूरी तरह से विभाजित होता है, या कहीं कहीं पे आपको बताया जाएगा यहाँ पर कि अल्फा जो है इसका रूट है, यानी मूल मूल है, ठीक है, या फिर आप इसको ऐसा लिख सकते हैं कि ये इसका जीरोस है। अलग-अलग तरीके हैं, यानी कि ये इसका शून्य है, तो अलग-अलग तरीके हैं इसको कहने का। ये कहा जा सकता है कि एफ ऑफ एक्स का फैक्टर है एक्स माइनस अल्फा, यानी कि या तो ऐसा लिखिएगा फैक्टर है या विभाजित है या रूट है या फिर यहाँ जीरोस है, यानी कि इसके मूल है। अलग-अलग तरीके से इसको लिखा जा सकता है। ऐसे केस में एफ ऑफ अल्फा जो होता है, एफ ऑफ अल्फा जो होता है जीरो होता है, यही आपका फैक्टर थ्योरम कहता है। एफ ऑफ अल्फा जो है यही आपका जीरो हो जाता है, जो कि आपका फैक्टर थ्योरम कहता है। मतलब इसके जगह पे यदि मैं अल्फा डाल दूं, ए के घात अल्फा का क्यूब प्लस बी के घात अल्फा का स्क्वायर प्लस सी के घात क्या है अल्फा प्लस डी बराबर जीरो हो जाता है, ठीक है। तो यही आपका फैक्टर थ्योरम कहता है। अब रिमाइंडर थ्योरम क्या है उसको भी समझ लीजिए। सपोज करिए कि यहां पर दिया हुआ है एफ ऑफ एक्स बराबर है, यहां पर सपोज मैं लिख लेता हूं ए एक्स के घात cube plus b x square plus c x c x, ठीक है, प्लस डी। ये एक पॉलिनोमियल है, आपको समझ में आ रहा है कि ये पॉलिनोमियल है क्योंकि यहाँ पर एक ही वेरिएबल है, सारे वेरिएबल इंटीजर्स है उसके घात में। तो रिमाइंडर थ्योरम क्या कहता है, यानी शेष प्रमेय क्या कहता है? रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम ये कहता है कि अगर मैं यहां पर एफ ऑफ एक्स को, एफ ऑफ एक्स को एक्स माइनस अल्फा से बांटूं तो इसका जो रिमाइंडर बचता है, इसका जो रिमाइंडर यानी कि जो शेष बचता है, इस शेष का मान क्या हो जाएगा, अब इसका शेष का मान हो जाएगा एफ ऑफ अल्फा, ठीक है, एफ ऑफ अल्फा। मतलब कि अगर यहां पर एफ ऑफ एक्स को एक्स माइनस अल्फा से बांटा जाता है, इसका जो शेष बचता है वो बचता है ए अल्फा के घात क्यूब प्लस बी अल्फा का square plus c alpha plus d, ये इसका क्या होता है, रिमाइंडर होता है। तो अगर यहां पर ये रिमाइंडर जीरो हो गया, रिमाइंडर जीरो हो गया तो यही इसका फैक्टर कहलाता है और यही आपका फैक्टर थ्योरम बन जाता है। क्लियर है, बात समझ में आ गई फैक्टर थ्योरम क्या है और साथ में यहां पर इसका, अ, रिमाइंडर थ्योरम क्या है, दोनों चीजें पॉलिनोमियल में क्या है आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए वापस चलते हैं इस सवाल में, और दिया क्या है भाई कि ये जो x प्लस वन है इसको पूरी तरह से विभाजित करता है, मतलब इसका फैक्टर है। अगर इसका फैक्टर है तो यहाँ पर x का वैल्यू कितना है, माइनस वन है, इस माइनस वन को यहाँ डालोगे तो जीरो आएगा, मतलब x के घात माइनस, x के घात तीन है तो माइनस वन के घात तीन माइनस वन आएगा, टू एक्स स्क्वायर है तो टू आएगा, यहां से पांच आएगा, प्लस के जो है इसका वैल्यू जीरो होना चाहिए, मतलब के का वैल्यू कितना आ गया तो भाई यहाँ पर सात है, यहाँ वन है, मतलब के प्लस सात माइनस एक हो गया प्लस का छह बराबर जीरो, मतलब के का मान हो जाएगा माइनस का छह। के का मान कितना आ रहा है माइनस का सिक्स, जो कि है आंसर इसका, ठीक है। चलिए एक और सवाल देखते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है x प्लस छह इज अ फैक्टर ऑफ इतना, एफ ऑफ एक्स बराबर x cube plus three x square plus four x plus p, then what is the value of p. तो x प्लस छह जो है एफ ऑफ एक्स का फैक्टर है, ठीक है, गुणनखंड, यानी कि p का मान आपको बताना है, यहां से क्या आएगा तो x प्लस छः यदि इसका फैक्टर है तो x बराबर क्या हो गया, माइनस का छः हो गया, तो f ऑफ माइनस सिक्स जो है ये बराबर जीरो हो जाता है। यही आपका फैक्टर थ्योरम कहता है। तो माइनस सिक्स इसमें डाल देते हैं, माइनस छः के घात क्यूब प्लस तीन एक्स स्क्वायर माइनस माइनस छः के घात स्क्वायर प्लस चार इंटू माइनस छः प्लस पी बराबर जीरो हो जाएगा। यहां तक सहमत है आप मेरी बातों से? तो ये बन जाएगा माइनस का दो सौ सोलह, ठीक है, ये छत्तीस का मतलब छह का स्क्वायर करोगे छत्तीस इंटू तीन करोगे तो एक सौ आठ आएगा, माइनस का ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक, प्लस पी बराबर जीरो हो गया। तो ये दो सौ सोलह है, दो सौ सोलह और यहाँ पर एक सौ आठ, दोनों को माइनस करोगे तो माइनस का एक सौ आठ आएगा, माइनस एक सौ आठ, ठीक। तो पी का वैल्यू क्या है, एक सौ आठ प्लस इतना, मतलब वन थर्टी टू जो है इसका टोटल वैल्यू हो जाएगा पी का। तो वन थर्टी टू कहाँ दिख रहा है, बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक clear? Factor theorem, remainder theorem के ऊपर क्वेश्चन आएगा, बहुत आसान है। फैक्टर थ्योरम का मतलब x प्लस अगर कोई भी वैल्यू दिया तो x इत, इतने को जीरो कर देना, तो जो वैल्यू आएगा उसको यहां पर डालने से पूरा एक्सप्रेशन जीरो होता है। तो p का वैल्यू नहीं दिया था तो p का वैल्यू वहां से निकल के आ जाएगा, बस इतना ही करना है फैक्टर थ्योरम जब लगाना है तो। नेक्स्ट देखिए, यहां पर अब दिया हुआ है a का मान है वन प्लस टू के घात p, b का मान है वन प्लस टू के घात माइनस पी, तो what is the value of b आपको निकालना है। ऑप्शन जो दिया हुआ है वो a के टर्म्स में। अगेन इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने पहले भी लिया, मैंने आपको बताया है कि जो चीज नहीं दिख रहा है उसको एलिमिनेट करने की कोशिश करिए। क्या आपको यहाँ पी दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, तो टू के घात पी को हम एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि b का मान वन वन प्लस टू के घात पी है और वन प्लस टू के घात पी का माइनस पी है, ठीक है, मतलब b का मान क्या है, b का मान है वन प्लस टू के घात माइनस पी, और a के घात माइनस एम का वैल्यू क्या होता है, वन बाई ए के घात एम होता है, ये हम सर्ड्स इंडाइसेस में पढ़ चुके हैं। तो टू के घात माइनस पी का मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ वन बाय टू के घात पी है, ठीक। अब टू के घात पी का मतलब क्या है, वो यहां से निकल जाएगा ना कि a माइनस वन जो है इसी का वैल्यू तो टू के घात पी है, तो टू के घात पी के जगह a माइनस वन लिख देते हैं, तो b का मान हो जाएगा one plus one by A minus one, तो एलसीएम आ जाएगा नीचे a minus one, a minus one LCM आ जाएगा, और इसको यदि सॉल्व करें तो ऊपर यहाँ a minus one plus one आ रहा है, तो वन वन कट गया, मतलब a बटा ए माइनस वन जहां दिखे वही सही ऑप्शन, तो सी में दिख रहा है तो सी सही ऑप्शन, क्लियर। चलिए अब यहां से जो है थोड़ा सा आपका सर्ड्स इंडाइसेस और algebra का कंबाइंड क्वेश्चन है। ये दिया हुआ है x के घात y प्लस जेड बराबर एक, y के घात x प्लस जेड बराबर वन जीरो टू फोर और z के घात x प्लस वाई बराबर seven twenty nine. X y z natural number है तो आपको बताना है z प्लस एक होल के घात में y प्लस एक्स प्लस एक का मान क्या है, ठीक। तो आप देख रहे हैं यहां पर x plus y plus z, X की घात y plus Z जो है इसका मान कितना है, वन है। तो संभव हो सकता था कि x का मान या तो वन हो या फिर यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि y plus Z का मान जीरो हो। दोनों में से कोई एक चीज संभव है, दोनों हो संभव जरूरी नहीं है, क्योंकि a के घात जीरो जो होता है, a के घात जीरो जो होता है ये भी वन होता है, और वन के घात कितनी भी चीजें आप डाल दें तो उसका वैल्यू वन होता है। तो दोनों चीज संभव है, या तो ये x one होना चाहिए या तो y plus Z जो है ये जीरो होना चाहिए, ठीक, दोनों में से कोई एक चीज सही होगा। दूसरे वाले एक्सप्रेशन में आते हैं तो यहाँ से हमको ये पता चल रहा है y के घात x plus z जो है, y के घात x plus z कितना है, one zero two four. One zero two four का मतलब होता है दो के घात दस, दो के घात दस। अब इसका मतलब ये है कि या तो ये दो के घात दस होगा, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं तोड़ के चार के घात पांच, ऐसा भी लिख सकते हैं। तो दोनों चीजें संभव है। तो अगर ये चार होगा तो ये तो माइनस चार होना चाहिए, और अगर ये माइनस चार है, ठीक, क्योंकि जीरो हो रहा है तो माइनस चार यहाँ माइनस तीन आएगा, और माइनस तीन जब है तो यहाँ पर वैल्यू जो है तीन के वैल्यूज में तो कुछ है ही नहीं ऑप्शन, क्योंकि देखिए अगर यहाँ पर ये y का वैल्यू चार हो या दो हो तो एक्चुअली जो है ये, ये जो वैल्यू है, अगर यहाँ पर ये y को मैं ले लूं, y का वैल्यू मैं यहां से ले लूं कि y का वैल्यू टू है, y का वैल्यू अगर मैं टू ले लूं तो z का वैल्यू माइनस टू होगा। अरे माइनस टू है तो माइनस टू यहां पर आएगा तो वैल्यू माइनस वन होगा ना, और माइनस वन के पावर कितना भी डालो तो वन या माइनस वन से उत्तर आएगा। तो माइनस वाला मतलब ये जो चीज है ये तो गलत हो गई, सीधी सीधी बात है, गलत है। मतलब x का मान वन है ये फिक्स्ड हो गया, x का मान वन है ये फिक्स्ड हो गया, मतलब ये जो है x के घात यहां पर वन आ जाएगा पावर में, ठीक। अब दो चीजें संभव थी, इसको हम देखते हैं आगे। दूसरी बात, लास्ट वाला एक्सप्रेशन कह रहा है कि z plus z plus x one x plus y है, मतलब वन प्लस वाई, इसका मान कितना है सेवन ट्वेंटी नाइन। अब सेवन ट्वेंटी नाइन फिर से एक नया एक्सप्रेशन मिल गया जो कि क्या है, तो नौ का क्यूब है, नौ का क्यूब है, या इसको तीन के घात छह भी लिख सकते हैं, दो तरीके से इसको भी लिखा जा सकता है। तो हिट एंड ट्रायल करके बताइए क्या आएगा। यहां पर भी नौ दिख रहा है, ठीक है, यहां पर भी नौ दिख रहा है और यहां पर भी वन प्लस नौ दिख रहा है, तो सेटिस्फाई हो रहा है ना। मतलब अगर मैं z को नौ ले लूं तो एक प्लस नौ भी दस होता है, और यहां z नौ है तो यहां पर भी नौ है। मतलब इस चीज को हम सेटिस्फाई करने के लिए क्या करेंगे, ये वाले को ले लेते हैं और ये वाले को सही मान लेते हैं, इसको गलत मान लेते हैं, इसको गलत मान लेते हैं, क्योंकि आप खुद ही देखिए z का मान यहां पर नौ आ रहा है, सेटिस्फाई, वन प्लस नौ करोगे तो यहां पर भी दस आ रहा है, सेटिस्फाई। मतलब एक चीज आप समझ ली, समझ सकते हैं कि z का मान कितना है, नौ है, और z का मान नौ हो गया तो यहां पर one plus y, one plus y का मान इतना है, मतलब y का मान कितना होगा, टू होगा। अब यहां से भी y का मान टू आ रहा है, यहां से भी y का मान टू ही आ रहा है, मतलब हमने तीनों चीज निकाल ली कि x का मान क्या है, y का मान क्या है, z का मान क्या है, हिट एंड ट्रायल से। तो अब बताइए भाई वैल्यू कितना होगा ओवरऑल। यहां पर z है, z प्लस वन मतलब नौ प्लस वन मतलब दस आ गया, और y plus x plus one, तो y plus कितना, यानी y मतलब टू प्लस x मतलब one, two plus one three हो गया, प्लस वन करोगे तो चार, मतलब दस के घात चार, तो चार जीरो लग जाएंगे एक के आगे, मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर। समझ में आ गया? यहाँ हिट एंड ट्रायल से हम इसको सॉल्व कर रहे हैं, पूरा यहाँ पर सॉल्व करना संभव नहीं है, तो आपको तीन इक्वेशन दिया है, तो आप इंटरप्रेट करिए कि क्या हो सकता है आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इंटरप्रेट किया इस तरीके से, तो यहाँ पर वैल्यू जो आ रहा है वो है दस हजार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दिया, यहाँ दिया x cube plus three by x बराबर इतना और three x plus one by x cube बराबर इतना, तो four a square minus b square का मान कितना होगा, ये हमें निकालना है। चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहली बात जो दिया है उसको लिखेंगे, x cube plus three by x का वैल्यू कितना, तो four into a cube plus b cube. दूसरी बात three x plus one by x cube का मान कितना, तो four into a cube minus b cube. तो देखिए इसको देखकर क्या समझ में आता है, हमें जो चाहिए वैल्यू वो ये है, हमें चाहिए इसका मान, और इसका मान क्या है, तो ये है four into a plus b into a minus b, ऐसा लिख सकते हैं इसको, four into a plus b into a minus b, यही है इसका मान। चलिए सॉल्व करते हैं। अब देखिए कैसे इसको सॉल्व किया जाए। यदि आप देखते हैं यहाँ एक्स क्यूब है प्लस थ्री बाय एक्स है, यहाँ थ्री एक्स है और वन बाय एक्स क्यूब है। आप इस फॉर्मूले को याद करने की कोशिश करिए कि x plus one by x का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है। ये होता है x cube plus one by x cube plus three x plus three by x, यही होता है, ठीक, three x plus three by x यही होता है। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, इन दोनों को जोड़ दूं तो क्या आएगा, x cube plus one by x cube plus three x plus one by three x, three by x, मतलब यही वैल्यू आ रहा है। मतलब इन दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आता है वो x plus one by x का होल क्यूब होता है। यानी सीधे सिंपल आप ये लिख सकते हैं कि यहां से इसको मैं हटा देता हूं, सीधा सीधा आप ये लिख सकते हैं कि x plus one by x का होल क्यूब जो है, x plus one by x का होल क्यूब कुछ और नहीं है, वो डायरेक्टली इन दोनों को जोड़ने पर जो वैल्यू आएगा, मतलब बी क्यूब और बी क्यूब कट गया, यहां से आ जाएगा eight a cube, eight a cube. और एट ए क्यूब को आप ऐसे भी तोड़ के लिख सकते हैं टू ए का होल क्यूब, टू ए का होल क्यूब। यानी समझ में ये आता है कि x plus यानी कि टू ए का वैल्यू कुछ और नहीं है, टू ए का वैल्यू क्या है, तो टू ए का वैल्यू है x plus one by x, two a का वैल्यू क्या है, x plus one by x. अब दूसरी बात हमें क्या पता चल रही है कि यहां से आपको अगर इन दोनों को माइनस करो तो आएगा x minus one by x का होल क्यूब, और x minus one by x का होल क्यूब कितना हो जाएगा, ए क्यूब ए क्यूब कट जाएगा, four b cube minus minus four a cube होगा, मतलब फोर बी क्यूब होगा, मतलब एट बी क्यूब आ रहा है, मतलब ये ओवरऑल कितना हो गया, तो ये बन जाएगा टू बी का होल क्यूब, करेक्ट। मतलब टू बी का वैल्यू भी हमारे पास है जो कि है x minus one by x, x minus one by x.
तो अब हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था भाई A four into A square into B square. तो अगर मैं यहां से four A square minus B square निकालूं तो एक्चुअली क्या करना है, हमें इसका स्क्वायर लेना है और इसका स्क्वायर लेना है और दोनों को माइनस कर देना है। जैसे ही आप दोनों को माइनस करोगे तो यहां तो four A square minus B square ही आएगा, लेकिन यहां क्या आ रहा है, यहां पर आ रहा है x plus one by x का whole square minus of x minus one by x का होल स्क्वायर। याद करने की कोशिश करिए कि किसका फॉर्मूला है, ये a plus B whole square minus A minus B whole square का फॉर्मूला है, जो कि होता है फोर ए बी। और फोर ए बी देखोगे तो ए हमारा एक्स है, बी हमारा वन बाय एक्स है, ए बी का वैल्यू तो वन हो गया, यानी ओवरऑल इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर है। तो ये बहुत ही क्लासिक क्वेश्चन, ठीक है, और बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये, इसको आप नोट डाउन करेंगे, आपके SSC में इस प्रकार के क्वेश्चंस आने की संभावना रखते हैं, इसको आप अच्छे से सॉल्व करिए और समझिए यहाँ पर हमने किस तरीके से इसको सॉल्व किया है, ठीक है। चलिए, तो फॉर्मूला जो हमने यहाँ पर यूज किया वो फॉर्मूलेज को अगर आप देखना चाहते हैं एक बार यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि हमने शुरुआती तौर पे सारी चीजें कवर करके रखी है, ठीक है। तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। हमने यहाँ पर जो फॉर्मूला यूज किया वो कौन कौन सा फॉर्मूला यूज किया, एक तो हमने इसको यूज किया कि ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर A cube plus B cube plus three A B into A plus B होता है, और हमने ये भी यूज किया A minus B whole cube होता है A cube minus B cube minus three A B into A minus B. इन दोनों फॉर्मूलेज को हमने यूज किया। दूसरा हमने जो लास्ट में फॉर्मूला यूज किया वो ये है कि ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर जो है वो होता है फोर ए बी। और जब आप यहाँ पर x plus one by x लिख रहे थे, यहाँ x minus one by x लिख रहे थे, तो x तो यहाँ पर a हो गया और वन बाय एक्स यहाँ पर b हो गया, और ए बी का वैल्यू इस केस में क्या हो जाता है, वन हो जाता है। ऐसे केस में जब a को हम x लेते हैं, b को वन बाय एक्स लेते हैं, तो हर इस केस में ए बी का वैल्यू वन हो जाता है। तो अगर यहाँ फोर ए बी है तो ए बी का वैल्यू वन होगा, आंसर आपका फोर आएगा डायरेक्टली, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। अब देखिए x square plus Y square plus Z square बराबर X Y plus Y Z plus Z X, कुछ याद आ रहा है? सेकेंड वीडियो, सेकेंड पार्ट में हमने क्या दिखा, जब भी, भी इस तरीके का एक्सप्रेशन दिखे, रिजल्ट क्या कहता है, रिजल्ट कहता है x equal to Y equal to Z, ठीक है। कुछ नहीं करना है, directly x equal to Y is equal to Z लिख दे देना है। जब भी x square plus Y square plus Z square is equal to X Y plus Y Z plus Z X होता है, डायरेक्ट रिजल्ट है x is equal to Y is equal to Z. जैसे ही x is equal to Y is equal to Z हो गया तो आप देख रहे हैं यहाँ x के घात चार है, यहाँ पर y के घात चार है, यहाँ पे z के घात, तीनों को मैं क्या ले लेता हूँ, x ले लेता हूँ। तो ये भी x के घात चार, ये भी x के घात चार, ये भी x के घात चार होगा, क्योंकि x y z equal है इस केस में। सेम यहाँ पर इसको भी y ले लेते, y को x ले लेते हैं, इसको भी x ले लेते हैं, इसको भी x ले लेते हैं, तो सारे के सारे x बन जाएंगे। तीन प्लस सात प्लस चार हो गया पंद्रह, x के घात चार, पांच प्लस सात प्लस तीन हो गया पंद्रह और x के घात चार, सारे क्योंकि x Y z equal है, दोनों कट जाएगा, आंसर यहाँ पर वन आएगा, बी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? याद आ रहा है हम लोग ने क्या सीखा था, x square plus Y square plus Z square बराबर X Y plus Y Z plus Z X जब होता है तो x is equal to Y is equal to Z होता है। पार्ट टू वीडियो में हमने इसको कवर करके रखा है इस थ्योरी को, ठीक।
X plus one by x two है, तो बताइए इसका वैल्यू क्या है, क्या रिजल्ट कहता है, x plus one by x. इस फॉर्मेट को हमने फर्स्ट वीडियो में कवर किया है। X plus one by x two कब होता है, जब x इक्वल टू वन होगा। देखो भाई one plus one, one plus one two हो गया, तो इसका वैल्यू भी वन है, इसका वैल्यू भी वन है, क्योंकि वन है यहाँ पर भी वन है, दोनों को जोड़ोगे टू आ जाएगा आंसर, क्योंकि वन के पावर में कितना भी कर लो आंसर हमेशा वन होता है। तो यहाँ पर इसका वैल्यू भी वन है, उसका वैल्यू भी वन है, दोनों को जोड़ोगे तो टू आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है x plus y plus z का वैल्यू वन है, one by x plus one by y plus one by y का जेड वैल्यू भी वन है, और एक्स वाई जेड का वैल्यू वन है। X cube plus y cube plus z cube का मान क्या है बताना है। तो x cube plus y cube plus z cube कैसे बनता है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z के ऊपर एक फॉर्मूला हमें पता है, उसमें अगर आप इन सारे एक्सप्रेशंस को यूज करेंगे तो कुछ बात बन सकती है। तो पहले तो इस फॉर्मेट को आप देखिए, इस फॉर्मेट में, इस फॉर्मेट को हम कभी भी नहीं देखे x cube plus y cube plus z cube minus three x y z वाले फॉर्मेट में। तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही मैं इस चीज को देखता हूं, अगर मैं यहां पर एलसीएम ले लूं तो नीचे आ जाएगा एक्स वाई जेड, ऊपर एक बार वाई जेड आएगा, एक बार एक्स जेड आएगा, एक बार एक्स वाई आएगा, मतलब x y plus y z plus z x, यही आ रहा है। इसका वैल्यू वन है, मतलब कुल मिला के ये मिल रहा है कि अगर इस एक्स वाई जेड को दूसरे तरफ भेज दें यहाँ पर तो x y plus y z plus z x बराबर एक्स वाई जेड। और सवाल में एक बार तो कह ही दिया है ना कि एक्स वाई जेड का मान क्या है, वन है, मतलब ये भी अगर वन है तो ये भी वन होगा, x y plus y z plus z x भी वन होगा, ठीक। अब इस एक्सप्रेशन को कहां से लाया जाए, फॉर्मूला हमें ये पता है x cube plus y cube plus z cube minus of three x y z का वैल्यू जो है ये क्या होता है, x plus y plus z, x plus y plus z, और ब्रैकेट में आता है भाई ए स्क्वायर यानी कि x square plus y square plus z square, ठीक, minus of x y minus of y z minus of z x, ये फॉर्मूला हमने देखा हुआ है। अब इसमें आपको चौकन्ना रहना है, जब भी x square plus y square plus z square यहां दिया है क्या, नहीं दिया है, x square plus y square plus z square जिस सवाल में नहीं दिया, जहां पर आपको x plus y plus z दिया है और x y plus y z plus z x दिया, तो इसको मैंने लास्ट वीडियो में कवर किया था। तो इसमें आप शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक क्या यूज करते हैं, डायरेक्टली आपको क्या यूज करना है, तो मैंने आपको बता के रखा है। डायरेक्टली आप यहां पर यूज करेंगे कि x plus y plus z का होल स्क्वायर और आगे आ जाएगा minus three into x y plus y z plus z x, correct. यहां तक समझ में आ गई बात। तो इसी चीज को यूज करते हैं। एक्स वाई जेड वन है, एक्स वाई जेड वन है, मतलब ये हो जाएगा एक्स क्यूब, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x cube plus y cube plus z cube, ठीक है, माइनस का थ्री हो जाएगा। X plus y plus z क्या है, तो x plus y plus z one है, तो यहां पर वन आ जाएगा, ये वन बन गया, ये भी वन है, तो वन का square minus three into x y plus y z plus z x, इसका वैल्यू भी तो वन है, मतलब माइनस का थ्री हो जाएगा, मतलब ओवरऑल ये थ्री हो, माइनस थ्री हो गया। तो x cube plus y cube plus z cube हुआ तो क्या हुआ, ये अगर थ्री को दूसरे तरफ भेजेंगे तो three plus one minus three हो रहा है, तो माइनस थ्री और थ्री कट गया तो वैल्यू आ जाएगा वन। वैल्यू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर सारी बातें। चलिए आई होप ये समझ में आया होगा आपको। अब इस फॉर्मेट को देखिए, यहां पर दिया हुआ है आपको A square minus four A plus minus one बराबर जीरो। आपको क्या निकालना है, A square plus one by square plus three A minus one minus three by A. तो ये जो है आपको मैंने पार्ट वन वीडियो में कवर किया है, x plus one by x वाला फॉर्मेट है, देखते साथ आपको क्लिक करना चाहिए। कैसे समझ में आ रहा है, देखिए भाई, यहां जो वैल्यू है ये तो इस तरीके से, लेकिन यहां आप देखेंगे ए स्क्वायर इधर है, ए स्क्वायर है, यहां ए है, यहां ए, मतलब ये ऊपर नीचे x plus one by x वाला फॉर्मेट चल रहा है। तो इस एक्सप्रेशन को देखते साथ समझ में आता है, यहां पर अगर मैं डिवाइडेड बाय ए कर दूं तीनों में, यहां पर पूरे में डिवाइडेड बाय ए कर दूं तो ये बन जाएगा ए माइनस चार और माइनस का वन बाय ए यहां एक्स्ट्रा निकल के आ जाएगा, मतलब a minus one by a हमारे पास है जिसका वैल्यू है चार। अगर मैं इसको स्क्वायर करूं तो a square plus one by square है, जो कि हो जाएगा चार का स्क्वायर प्लस टू, मतलब सिक्सटीन प्लस टू करोगे कितना आ जाएगा, एटीन आ जाएगा। क्लियर, यहां तक समझ में आ गई बात। अब सवाल में निकालना क्या था, यही तो निकालना था कि a square plus one by square कितना है, तो a square plus one by square निकाल दिया यहां पर, ठीक है अट्ठारह, तो यहां डाल देते हैं अट्ठारह। प्लस अगर मैं इन दोनों में से थ्री को कॉमन निकालूं तो अंदर क्या बच रहा है भाई, a minus one by a बच रहा है, और a minus one by a यहां निकाल के रखा है चार, तो इसके जगह डाल देते हैं चार, ठीक, मल्टीप्लाइड बाय चार हो जाएगा यहाँ। आंसर आ गया आपका अट्ठारह प्लस बारह कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, थर्टी। डी सवाल का सही उत्तर। क्लियर है। चलिए तो अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। ये पार्ट फोर वीडियो था, अंतिम वीडियो था algebra का, ठीक है। इससे जितने भी सवाल हमने देखे हैं, मोर देन हंड्रेड क्वेश्चंस हमने यहां पर चार वीडियोस में सॉल्व किए हैं, ठीक है। और कुछ क्वेश्चंस जो है वो आपको प्रैक्टिस शीट में भी प्रोवाइड हो जाएंगी, ठीक है, जो आपका संडे को प्रोवाइड होता है, ठीक है। और इसका आंसर की आपको नेक्स्ट वेडनेसडे को मिलता है, इसको भी आप प्रैक्टिस करिए। जो चीजें समझ में नहीं आ रही, ग्रुप डिस्कशन वाला जो ग्रुप है टेलीग्राम का, उसमें आप पोस्ट कर सकते हैं, डिस्कशन वहां पे हम कर लेंगे, क्योंकि मैं भी जुड़ा हूं, सारे फैकल्टीज भी उसमें जुड़े हुए हैं, तो जो भी आपका डाउट है वो हम वहां पे देखते हैं, ठीक है, तो वो हम वहां पे आपको एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में एडवांस मैथ का दूसरा टॉपिक जो है वो है ट्रिग्नोमेट्री, उससे हम स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो को यहाँ पे मैं रुकता हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हम जो यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स ला रहे हैं, इसमें हमारा मोटिवेशन और हाई रहता है, हम आपको और बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करें, ठीक है। थैंक यू सो मच. इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ जो कि एडवांस मैथ का ही रहेगा, trigonometry. Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही।